हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी के अपने चैनल रिजल्ट Creator में। फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे और आपका पढ़ाई जो है बहुत अच्छे से चल रही होंगी। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं रेलवे सामान्य अध्ययन एवं सामान्य विज्ञान के प्रश्न को। फ्रेंड्स, यह टीसीएस क्वेश्चन बैंक है। फ्रेंड्स, ग्रुप डी का एग्जाम जो 2022 में संपन्न हुए थे उसके अड़तीस सौ पचास प्लस पूछे गए महत्वपूर्ण Static gk एंड science के प्रश्न जो कि एमसीक्यूज के रूप में है उसे देखने वाले हैं। ग्रुप डी का एग्जाम 2022 में संपन्न हुआ था। यह सत्रह अगस्त दो हज़ार बाईस से ग्यारह अक्टूबर दो हज़ार बाईस के बीच ये निन्यानवे शिफ्ट में संपन्न हुआ था। फ्रेंड्स, निन्यानवे शिफ्टों के प्रत्येक शिफ्ट में पैंतालीस Static gk एंड science के प्रश्न पूछे गए थे। लेकिन फ्रेंड्स, यहाँ पे हम लोग only static GK and science जो कि काफी इंपॉर्टेंट है आप सभी के एग्जाम की दृष्टि से, जिसे हम लोग कंप्लीट करने वाले हैं। यहाँ पे जितने सारे प्रश्न पूछे गए थे काफी इंपॉर्टेंट है और प्रीवियस ईयर्स के सारे प्रश्न पूछे गए थे। फ्रेंड्स, ये सभी जो प्रश्न है रेलवे के अलावा किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे सभी क्वेश्चन को हम सभी डेट बाय डेट और शिफ्ट बाय शिफ्ट जो है कंप्लीट करने वाले हैं। फ्रेंड्स, ये सभी जो प्रश्न है ऑफिशियली पेपर के माध्यम से वन लाइनर क्वेश्चन स्मार्ट तरीके से रेडी किया गया है, जिससे आप लोग कम समय में मैक्सिमम प्रश्नों का क्विक रिवीजन और याद कर सके। फ्रेंड्स, यह पार्ट थ्री है और पार्ट टू में हम एक हज़ार प्रश्नों को कंप्लीट करा चुके हैं और इस वीडियो में हम आपको एक हज़ार से पंद्रह सौ तक के प्रश्नों को कंप्लीट कराने वाले हैं। इस टाइप का वीडियो आपको ऑल इंडिया किसी भी चैनल पर नहीं मिलेगा, इसलिए आप सभी इसे अच्छे से रिवीजन और याद जरूर कर लीजिएगा। पेड PDF के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, वहां से कंटेक्ट करके आप PDF प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, इस एफर्ट्स के लिए एक लाइक तो बनता है, प्लीज इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बगल में जो घंटी होगा उसको भी प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, क्वेश्चंस को शुरू करते हैं। यहाँ पे एक हज़ार एक नंबर प्रश्न है, किस रक्त समूह को शवदाता कहा जाता है? ओ रक्त समूह को शवदाता कहा जाता है। नीचे दर्शाई गई जल संग्रहण यानी वाटर हार्वेस्टिंग संरचना की पहचान कीजिए। तो खादिन पद्धति यानी खादिन सिस्टम जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जब एटीपी में टर्मिनल फॉस्फेट लिंकेज को जल के उपयोग द्वारा तोड़ा जाता है तो कितनी ऊर्जा मुक्त होती है? 30.5 किलो जूल पर मोल जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। समान मोटाई एवं क्रमशः एल और फोर एल लंबाई वाले दो तारों ए और बी पर विचार कीजिए। यदि ए और बी के प्रतिरोध क्रमशः 0.5 ओम और 2.0 ओम है तो ए की प्रतिरोधकता और बी की प्रतिरोधकता का अनुपात कितना होगा? वन हो जाएगा। किसी वस्तु को एक अवतल दर्पण के सामने इसकी फोकस दूरी से दो गुनी दूरी यानी टू एफ पर रखा गया है तो प्रतिबिंब डैश दूरी पर बनेगा, यानी जो है टू एफ दूरी पर बनेगा। किसी वस्तु को एक माइनस दस डिग्री क्षमता वाले लेंस के मुख्य अक्ष पर पंद्रह सेमी की दूरी पर रखा गया है, निर्मित प्रतिबिंब डैश होगा यानी कैसा होगा? आभासी और सीधा होगा। तीस वाट का एक उपकरण बारह वोल्ट की बैटरी के साथ संयोजित है। उपकरण में प्रवाहित धारा डैश होगी यानी टू पॉइंट फाइव एम्पियर होगी। भारतीय संविधान में संवैधानिक संसाधनों के माध्यम से कितने विकास एवं कल्याण संबंधित विषयों को राज्य से पंचायती राज संस्था में स्थानांतरित किया गया है? उनतीस हो जाएगा। थायरोक्सिन हार्मोन्स के निर्माण के लिए किस खनिज की आवश्यकता होती है? आयोडीन की। जब तक किसी वस्तु की सीमांत उपयोगिता डैश होती है तब तक व्यक्ति हमेशा उस वस्तु की अधिक मात्रा लेना पसंद करेगा, धनात्मक हो जाएगा।
निम्नलिखित में से किस क्षेत्र के श्रमिक ऐसी वस्तुओं का उत्पादन करते हैं जो तृतीय नहीं है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हुए थे, संचार, चीनी मिल, परिवहन और बैंकिंग। तो चीनी मिल यानी ऑप्शन बी जो है करेक्ट हो जाएगा। भारत ने अपनी पहली सात पंचवर्षीय योजना में कौन सी व्यापार नीति अपनाई थी? आयात प्रतिस्थापन। निम्नलिखित अभिक्रिया में उत्पाद P की पहचान कीजिए। तो चूना पत्थर सॉलिड जब यह अभिक्रिया करेगा तो P plus C O two gas जो है बन जाएगा, तो P के स्थान पर सी ए ओ सॉलिड हो जाएगा। तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन को ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने किस युद्ध में बंगाल के नवाब पर निर्णायक जीत हासिल की थी? प्लासी के युद्ध में। कौन सी भाषा दादरा और नगर हवेली तथा दमन और दीव केंद्र शासित प्रदेश की जनता द्वारा बोली जाती है? गुजराती। नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए और सही उत्तर का चयन कीजिए। तो यहाँ पे दो कथन दिए हुए थे। कथन एक में है पीएच में पी जर्मन भाषा में पोटेंस को निरूपित करता है जिसका अर्थ शक्ति है, और कथन दो में है पीएच पैमाने यानी स्केल पर हम सामान्यतः जीरो से सोलह तक पीएच माप सकते हैं। इस तरह से कथन एक जो है सत्य हो जाएगा और कथन दो जो है वो असत्य हो जाएगा। ऑक्सी श्वसन के लिए यहाँ पर फिलिंग द ब्लैंक्स दिए हुए थे की उपस्थिति की आवश्यकता होती है, यानी जो है ऑक्सीजन की उपस्थिति की आवश्यकता होती है। प्लास्टर ऑफ पेरिस का उपयोग यहाँ पर फिलिंग द ब्लैंक्स दिए हुए थे नहीं किया जाता है, यानी जो है खाना पकाने के लिए नहीं किया जाता है। एक विज्ञान की पुस्तक में समान औसत त्रिज्या और समान लंबाई की दो परिनालिकाओं P और Q को दर्शाया गया है। Q के अंदर खींची गई क्षेत्र रेखाओं की संख्या P के अंदर खींची गई क्षेत्र रेखाओं की संख्या की दोगुनी है। यदि दोनों परिनालिकाओं में फेरो यानी टर्म्स की संख्या समान है तो परिनालिका P में धारा परिनालिका Q में धारा की डैश गुनी है, यानी जो है वन बाई टू गुनी हो जाएगा। भारतीय संविधान के भाग फोर ए में शामिल मौलिक कर्तव्यों की कुल संख्या कितनी है? ये ग्यारह हो जाएगा। बाईस भाषाओं में बोलचाल वाले वाक्यों को सीखने के लिए शिक्षा मंत्रालय द्वारा पहली बार कौन सा ऐप जारी किया गया है? भाषा संगम। समान लंबाई और समान मोटाई वाले तीन तारों ए, बी और सी के प्रतिरोध क्रमशः दस ओम, जीरो पॉइंट फाइव ओम और जीरो पॉइंट टू फाइव ओम है। उनकी प्रतिरोधकताएं डैश होंगी, यानी क्या होंगी? फोर अनुपात टू अनुपात वन के अनुपात में होंगी। एक स्वस्थ समाज के लिए जनसंख्या में पुरुषों और महिलाओं का वितरण क्या होना चाहिए? पुरुषों और महिलाओं की बराबर संख्या होनी चाहिए। चालीस सीएम फोकस दूरी वाले उत्तल लेंस की क्षमता डैश होगी, यानी कितना होगी? टू पॉइंट फाइव डी होगी। उन वस्तुओं की पहचान करें जिनके मूल्य में गिरावट आने से उनकी मांग में कमी आती है। गिफिन वस्तुएं हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत जनरेटर से संबंधित निम्न कथनों पर विचार कीजिए। तो यहाँ पे दो कथन दिए हुए थे। कथन ए में है, प्रत्येक आधे घूर्णन के बाद कुंडली की संगत भुजाओं में धारा की दिशा उलट जाती है, और बी में है, कुंडली में प्रेरित धारा की दिशा फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियम के उपयोग करके ज्ञात की जा सकती है। उपरोक्त में से कौन से कथन सही है? ए और बी दोनों सही है। किस नदी को दक्षिण गंगा कहा जाता है? गोदावरी नदी को।
ऑक्सीजन के प्रथमतम डैश कोषों में डैश इलेक्ट्रॉन होते हैं, यानी एल कोषों में छह इलेक्ट्रॉन होते हैं। निजी व्यक्तियों और समुदाय के अधीन वन क्षेत्रों को डैश के रूप में वर्गीकृत किया जाता है, यानी वर्गीकृत वन के रूप में वर्गीकृत किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सी विस्थापन अभिक्रिया है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हुए थे। ऑप्शन एक में है Z N C O three, जब ये दो पार्ट में टूटेगा तो Z N O plus C O two जो है बन जाएगा। टू में है F E plus C U S O four, जब यह अभिक्रिया करेगा तो F E S O four plus C U जो है बन जाएगा। तीन में है two H two plus O two, जब अभिक्रिया करेगा तो टू एच टू ओ जो है बन जाएगा। और फोर में है सी ए सी ओ थ्री, जब ये दो पार्ट में टूटेगा तो C A O plus C O two जो है बन जाएगा। इस तरह से ऑप्शन टू जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कार्बन परमाणु के एल कोष में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? चार। न्यूलैंड्स ने अपनी अष्टक की तुलना डैश से की थी, यानी संगीत के स्वरों से की थी। किसी उत्तल दर्पण की फोकस दूरी 15 सीएम है। नई कार्तीय चिन्ह परिपाटी का पालन करते हुए इसका वक्रता केंद्र पर स्थित होगा, माइनस तीस सीएम हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, सेट नंबर अट्ठाईस group D exam one सितंबर 2022 का फर्स्ट शिफ्ट के क्वेश्चन को देखेंगे। यहाँ पे एक हज़ार चौंतीस नंबर प्रश्न है, प्रत्याशित समग्र मांग यानी एक्स एन टी एग्रेट डिमांड की गणना के लिए किस सूत्र का उपयोग किया जाता है? C plus I plus U I का। भारत के उपोष्णकटिबंधीय वनस्पति क्षेत्रों में वार्षिक औसत तापमान की सीमा क्या है? 17 डिग्री सेल्सियस से 24 डिग्री सेल्सियस है। कौन सा विषय कालिक संश्लेषण यानी टेम्पोरल सिंथेसिस की अवधारणा की व्याख्या करने का प्रयास करता है? इतिहास हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, C U S O four plus M G जब अभिक्रिया करेगा तो M G S O four plus C U उपरोक्त अभिक्रिया में एम जी डैश है यानी क्या है? अपचायक कर्मक हो जाएगा। कोयले और पेट्रोलियम के अपने कुछ लाभ और कुछ हानियां हैं। कोयले और पेट्रोलियम से संबंधित निम्नलिखित कथनों में से तीन संगत है, असंगत कथन का चयन कीजिए। तो यहाँ पे चार कथन दिए हुए थे। कथन ए में है, इसका उपयोग ताप विद्युत संयंत्र में विद्युत उत्पादन के लिए किया जाता है और यह लागत में किफायती होते हैं। बी में है, इन्हें जलाए जाने पर CO2 उत्पन्न होती है जो ग्लोबल वार्मिंग का कारण बनती है। सी में है, इन्हें जलाए जाने पर एन और एस के ऑक्साइड उत्पन्न होते हैं जो विषाक्त होते हैं और अम्ल वर्षा का कारण बनते हैं। डी में है, O2 की अपर्याप्त मात्रा की उपस्थिति में जलाए जाने पर कार्बन मोनोऑक्साइड उत्पन्न होती है जो एक विषाक्त गैस है। इस तरह से ऑप्शन ए जो है करेक्ट हो जाएगा। Mahindra and Mahindra financial service limited एक भारतीय ग्रामीण गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनी है जिसका डैश में स्थित है, यानी जो है मुंबई में स्थित है। जब सोडियम सल्फाइड तनु हाइड्रोक्लोरिन अम्ल के साथ अभिक्रिया करता है तो दुर्गंध युक्त गैस उत्पन्न होती है। यह दुर्गंध युक्त गैस डैश है यानी क्या है? एच टू एस है। उन मूलभूत आवश्यकताओं की पहचान कीजिए जिन्होंने वैज्ञानिकों को तत्वों के वर्गीकरण की ओर आकर्षण किया। तो यहाँ पे तीन ऑप्शन दिए हुए थे। ऑप्शन एक में है तत्वों के विभिन्न गुणों में कुछ पैटर्न की पहचान, दो में है तत्वों की उनके संश्लेषण के आधार पर पूर्ण व्यवस्था, और तीन में है विभिन्न तत्वों के रंगों की समग्र जानकारी प्राप्त करना। इस तरह से केवल एक जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे डैश दिए हुए थे। फिर पूछे गए थे, मैं किसानों, फूलों और बागवानी के संवर्धन हेतु एंथुरियम महोत्सव मनाया जाता है मिजोरम में।
कौन सा उपकरण चुंबकीय क्षेत्र में स्थित धारावाही चालक पर लगने वाले बल की अवधारणा पर आधारित नहीं है? तो यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए थे loud speaker, volt meter, ammeter और विद्युत फ्यूज। तो विद्युत फ्यूज जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। पत्तियों से पौधे के अन्य ऊतकों तक प्रकाश संश्लेषण के विलेय उत्पादों और अन्य पदार्थों के परिवहन की प्रक्रिया क्या कहलाती है? स्थानांतरण कहलाती है। बल्ब का फिलामेंट डैश गलनांक वाली डैश धातु से बना होता है, यानी उच्च गलनांक वाली प्रबल धातु से बना होता है। भारत के प्रथम ईसाई मिशनरी संगठन सेरामपुर मिशन की स्थापना डैश द्वारा की गई थी, यानी जो है विलियम कैरी द्वारा की गई थी। पचास सीएम फोकस दूरी वाले एक अभिसारी लेंस को बीस सीएम फोकस दूरी वाले एक अपसारी लेंस के साथ जोड़कर रखा गया है। इन दोनों लेंसों के संयोजन की क्षमता ज्ञात कीजिए, माइनस थ्री डी हो जाएगा। पोआ मार्ग का यहाँ पर फिलिंग द ब्लैंक्स दिए हुए थे। राज्य में अरुणाचल पहाड़ी की चोटी पर स्थित है, असम हो जाएगा। बलवंत राय मेहता समिति ने उन्नीस सौ सत्तावन में भारत में एक डैश पंचायती राज प्रणाली की स्थापना के लिए सिफारिश की थी, तृतीय पंचायती राज प्रणाली के लिए। निम्न में से कौन सा विकल्प संतुलित आहार का एक उदाहरण है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हुए थे। ए में है burger chips cold drink, B में है रोटी सब्जियां कोल्ड ड्रिंक, सी में है रोटी दालें सब्जियां और डी में है चावल चिप्स कोल्ड ड्रिंक। तो रोटी दालें सब्जियां यानी ऑप्शन सी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। किस भाषा को उन्नीस सौ सड़सठ में भारत की राज्य भाषाओं की सूची में शामिल किया गया था? सिंधी हो जाएगा। भौतिक भूगोल की किस शाखा के तहत पृथ्वी के रूप और संरचना का अध्ययन किया जाता है? भू आकृति विज्ञान हो जाएगा। 80 और 120 के प्रतिरोध ए और बी 6 वोल्ट की बैटरी के साथ श्रेणी क्रम में संयोजित है। यदि V और V2 क्रमशः ए और बी के सिरों पर विभवपात है तथा 14 और 12 उनसे होकर प्रवाहित होने वाली धाराएं हैं तो V1 by V2 और 11 बाई ट्वेल्व क्रमशः डैश है, यानी क्या है? टू बाई थ्री और वन है। भारत में कंटीले सींग वाला जंगली आइबेक्स यानी सेगी हॉर्नबिल आइबेक्स डैश में पाया जाता है, यानी पर्वतीय वनों में पाया जाता है। एक प्रकाशिक उपकरण एक्स की फोकस दूरी माइनस तीस सी एम है, एक्स डैश हो सकता है, यानी क्या हो सकता है? या तो अवतल लेंस या तो अवतल दर्पण हो सकता है। कार्बन द्वारा प्रदर्शित श्रृंखला गुण किस गुण को दर्शाता है? परमाणु की लंबी श्रृंखला बनने हेतु स्व संयोजन क्षमता के गुण को जो है दर्शाता है। पौधों की पत्तियों द्वारा तैयार भोजन को फ्लोएम के माध्यम से पौधे के किन भागों तक पहुंचाया जाता है? जड़ों, बीजों, फलों और विभाजकों तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिव्यांग व्यक्ति के लिए भारत के पहले कृत्रिम बुद्धिमत्ता आधारित जॉब प्लेटफॉर्म स्वराजबिलिटी के बीटा संस्करण का शुभारंभ किसके द्वारा किया गया? आईआईटी हैदराबाद के द्वारा। किस रासायनिक अभिक्रिया के द्वारा बेकिंग सोडा का निर्माण किया जाता है? NaCl plus H two O plus C O two plus N H three जब यह अभिक्रिया करेगा तो N H four C L plus N A H C O three के द्वारा बेकिंग सोडा का निर्माण किया जाता है। भारत के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? भारत के राष्ट्रपति।
एक अस्थायी धारा आई प्रतिरोध आर वाले किसी उपकरण से होकर प्रवाहित होती है, समय में इसके द्वारा उत्पादित ऊष्मा की मात्रा डैश होगी, यानी क्या होगी? आई स्क्वायर आर टी होगी। निम्नलिखित में से कौन से सोडियम हाइड्रोक्साइड के उपयोग नहीं है? तो यहाँ पे तीन ऑप्शन दिए हुए थे। ऑप्शन एक में है इसका उपयोग साबुन और डिटर्जेंट बनाने में किया जाता है, दो में है इसका उपयोग कागज के विनिर्माण में किया जाता है, और तीन में है इसका उपयोग जल की अस्थायी कठोरता को दूर करने के लिए किया जाता है। इस तरह से केवल थ्री जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। रासायनिक अभिक्रिया के लिए संतुलित अभिक्रिया कौन सी है? हाइड्रोजन प्लस ब्रोमीन जब यह अभिक्रिया करेगा तो हाइड्रोजन ब्रोमीन बन जाएगा। इसी को समीकरण में सजाया गया है। H two plus B R two जब अभिक्रिया करेगा तो टू एच बी आर जो है बन जाएगा। इस तरह से जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। लाल रंग का प्रकाश कोहरे या धुएं से डैश प्रकीर्णित होता है क्योंकि इसकी तरंग दैर्ध्य श्वेत प्रकाश के अन्य रंग घटकों की तरंग दैर्ध्य की तुलना में डैश होती है, यानी जो है सबसे कम और अधिक होती है। नीचे दी गई तालिका में यदि ए, बी, सी, डी और ई क्रमशः आवर्त सारणी के समूह 15, 16, 17 की पंक्तियों 1 से 4 की स्थिति में तत्वों के परमाणु क्रमांक है तो उनके सही क्रम की पहचान कीजिए। तो यहाँ पे समूह 15, 16 और 17 है और इसका आंसर जो है D greater than B greater than E greater than C greater than A हो जाएगा। यानी इसमें देखा जाए D greater than B greater than E greater than C greater than A हो जाएगा। इस तरह से जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जटिल शारीरिक बनावट वाले लैंगिक प्रजनन करने वाले जीवों की जनन कोशिकाओं में कौन सी विशिष्टताएं पाई जाती है? नर जनन कोशिका छोटी और गतिशील, मादा खाद्य भंडार की युक्ति बड़ी। इस तरह से जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों को शामिल किए जाने की सिफारिश किस समिति ने की थी? स्वर्ण सिंह समिति ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दर्पण सूत्र के अनुसार गोलीय दर्पण की फोकस दूरी किसके बराबर होती है? यू बी बटा यू प्लस बी के बराबर होती है। किसी एंजाइम को पाचन प्रक्रिया में अपना कार्य करने के लिए हाइड्रोक्लोरिन अम्ल की उपस्थिति की आवश्यकता होती है, पेप्सिन हो जाएगा। किसी धारावाही परिनालिका के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र से संबंधित निम्न कथनों पर विचार कीजिए। तो यहाँ पे दो कथन दिए हुए थे। कथन ए में है परिनालिका के अंदर चुंबकीय क्षेत्र समानांतर सीधी रेखा के रूप में होता है, और कथन बी में है परिनालिका के अंदर उत्पन्न प्रबल चुंबकीय क्षेत्र का उपयोग किसी चुंबकीय पदार्थ के टुकड़े को चुंबकित करने के लिए किया जा सकता है। उपरोक्त में से कौन से कथन सही है? तो ए और बी दोनों कथन जो है सही हो जाएंगे। इनमें से कौन सा कथन सही है? तो चार ऑप्शन दिए हुए थे। ऑप्शन ए में है दुकानदारों को कानूनन प्लास्टिक बैन का उपयोग करना अनिवार्य है। बी में है उपयोग के बाद प्लास्टिक की थैलियों को जलाकर उनका निपटान किया जाना चाहिए। सी में है खादों को रखने के लिए प्लास्टिक की थैलियों का उपयोग किया जाना चाहिए। और डी में है हमें कचरे को प्लास्टिक की थैलियों में नहीं रखना चाहिए और उन्हें फेंकना नहीं चाहिए। इस तरह से ऑप्शन डी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
निम्न तालिका जंतुओं में विभिन्न उपकला ऊतकों और विभिन्न भागों में उनकी स्थिति को दर्शाती है। सही विकल्प की पहचान कीजिए। तो ए जो है थ्री को दर्शाती है, बी जो है फोर को दर्शाती है, सी जो है वन को दर्शाती है और डी जो है टू को दर्शाती है। इसमें देखा जाए ए जो है रक्त वाहिकाओं का स्तर यानी लीनिंग को दर्शाता है, बी जो है लार ग्रंथियों की वाहिनियां को दर्शाता है, सी जो है श्वास नली को दर्शाता है और डी जो है त्वचा को दर्शाता है। इस तरह से जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स सेट नंबर उनतीस group D exam one सितंबर 2022 के सेकेंड शिफ्ट के क्वेश्चन को देखेंगे। यहाँ पे एक हज़ार तिहत्तर नंबर प्रश्न है। उन्नीस सौ इकतीस में इलाहाबाद के अल्फ्रेड पार्क में पुलिस से लड़ते हुए किस क्रांतिकारी ने खुद को गोली मार ली थी? चंद्रशेखर आजाद ने। भगवान पद्मसंभव के सम्मान में कौन सा महोत्सव मनाया जाता है? हेमिस महोत्सव। वायुमंडल की उपस्थिति में आकाश का रंग कैसा होगा? काला होगा। जब एसिटिक अम्ल को सोडियम हाइड्रोक्लोराइड से उपचारित किया जाता है तो डैश और जल बनेगा, यानी सोडियम एसीटेट और जल बनेगा। दिसंबर 2010 तक विश्व में पौधों की विविधता के मामले में भारत किस स्थान पर था? दसवें स्थान पर था। किसी कार्बनिक यौगिक में एक प्रकार्यात्मक समूह क्या निर्धारित करता है? इसके रासायनिक गुण को। निम्न में से गलत युग्म यानी बैंक और संबंधित श्रेणी को पहचानिए। तो चार ऑप्शन दिए हुए थे। ए में है पंजाब नेशनल बैंक जो है सार्वजनिक क्षेत्र का बैंक है, बी में है एक्सिस बैंक लिमिटेड जो है वह निजी क्षेत्र का बैंक है, सी में है केनरा बैंक जो है पेमेंट्स बैंक है और डी में है एयू बैंक लिमिटेड जो है लघु वित्त बैंक है। इस तरह से केनरा बैंक यानी ऑप्शन सी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। किसी वस्तु या सेवा की एक अतिरिक्त इकाई खरीदने से उपभोक्ता को प्राप्त होने वाले अतिरिक्त संतुष्टि या लाभ उपयोगिता को डैश कहा जाता है, यानी क्या कहा जाता है? सीमांत उपयोगिता कहा जाता है। रक्तचाप मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? स्फिग्मोमैनोमीटर का। प्रोकैरियोटिक राइबोसोम की उप इकाई संरचना क्या होती है? पचास एस से तीस एस तक। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में आए शब्द यहाँ पे फिलिंग द ब्लैंक्स दिए हुए थे का अर्थ राज्य के निर्वाचित प्रमुख से है, गणराज्य हो जाएगा। जाइलम के कौन से तत्व मृत कोशिकाओं से बने होते हैं और फिर भी पौधों में जल और खनिज के परिवहन के लिए उत्तरदायी होते हैं? वाहिनिका और वाहिका जो है करेक्ट हो जाएगा। भारत में चौदहवें प्रमुख भारतीय अनुसूची वाणिज्य बैंकों का राष्ट्रीयकरण इनमें से किस वर्ष हुआ था? उन्नीस सौ उनहत्तर में। निम्नलिखित में से कौन सी विधि वनों और वन्यजीव के संरक्षण में सबसे कम हानिकारक है? तो चार ऑप्शन दिए हुए थे। ऑप्शन ए में है उद्योगों के लिए कच्चे माल के स्रोत के रूप में वनों का उपयोग करना, बी में है गैर काष्ठ वन उत्पाद का संग्रहण, सी में है वनों को वृक्षारोपण यानी प्लांटेशन में बदलना और डी में है वन क्षेत्रों में सड़कों और बांधों का निर्माण। इस तरह से ऑप्शन बी जो है करेक्ट हो जाएगा। कौन सी शाक यानी जड़ी बूटी केवल भारत में पाई जाती है और जिसका उपयोग रक्तचाप के उपचार के लिए होता है? सर्पगंधा हो जाएगा। जल की कठोरता, यहाँ पे फिलिंग द ब्लैंक्स दिए हुए थे, का उपयोग करके दूर की जा सकती है। धावन सोडा का उपयोग करके दूर की जा सकती है।
अंग्रेजी सहित 24 भारतीय भाषाओं में साहित्यिक विमर्शों, उनका प्रकाशन और प्रचार वाला देश का प्रमुख और एकमात्र संस्था कौन सा है? साहित्य अकादमी। यौवनारंभ के दौरान आवाज बदल जाती है, ऐसा क्यों होता है? स्वर यंत्र यानी लैरिंक्स के विकास के कारण। संविधान का तिहत्तरवां संशोधन 20 लाख से कम जनसंख्या वाले राज्य को राज्य के स्थानीय शासन में न्यूनतम, यहाँ पर फिलिंग द ब्लैंक्स दिए हुए थे, संरचना का अधिकार देता है, द्विस्तरीय हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा तत्व कार्बन के समान श्रृंखला गुण प्रदर्शित करता है? तो यहाँ पे चार तत्व दिए हुए थे, पोटेशियम, नियोन, ऑक्सीजन और सिलिकॉन। तो सिलिकॉन जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए और सही उत्तर का चयन कीजिए। तो यहाँ पे दो कथन दिए हुए थे। कथन एक में है, लिटमस विलयन एक बैंगनी रंजक यानी पर्पल डाई है जो थैलोफाइटा वर्ग से संबंधित पादप लाइकेन से निकाला जाता है। और कथन दो में है, लाल गोभी के पत्ते, हल्दी, कुछ फूलों की रंगीन पंखुड़ियां जैसी कई प्राकृतिक सामग्रियां है जो किसी विलयन में अम्ल या क्षारक की उपस्थिति का संकेत देती है। इस तरह से दोनों कथन जो है सत्य हो जाएगा। किसी सीधे धारावाही चालक को चुंबकीय क्षेत्र में रखा गया है। जब चालक में प्रवाहित धारा की दिशा और चुंबकीय क्षेत्र की दिशा के बीच का कोण डैश होगा तब चालक को अधिकतम बल का अनुभव होगा, 90 डिग्री हो जाएगा। बोमेन संपुट यानी बोमेन कैप्सूल मानव शरीर में कहाँ स्थित होता है? वृक्क में। एल लंबाई और ए अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल वाले एक तार का प्रतिरोध 1.0 ओम है। समान पदार्थ से निर्मित किंतु 4 एल लंबाई और 5 एफ अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल वाले तार का प्रतिरोध डैश होगा, यानी कितना होगा? 0.8 ओम होगा। कौन सा एक कृत्रिम पारिस्थितिक तंत्र है जो मानव निर्मित है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हुए थे, वन, तालाब, झील और फसली खेत। तो फसली खेत यानी ऑप्शन डी जो है करेक्ट हो जाएगा। आधुनिक आवर्त सारणी में निम्न अभिलक्षणिकताओं को सम्मिलित कीजिए। तो वन जो है ए को सम्मिलित करेगा, टू जो है डी को सम्मिलित करेगा, थ्री जो है बी को सम्मिलित करेगा, फोर जो है ई को सम्मिलित करेगा और फाइव जो है सी को सम्मिलित करेगा। इसमें देखा जाए सारणी में ब्लॉकों की कुल संख्या चार हो जाएगा, आवर्तों की कुल संख्या सात हो जाएगा, के कोष में तत्वों की संख्या टू हो जाएगा, एम कोष में तत्वों की संख्या अठारह हो जाएगा और एल कोषों में तत्वों की संख्या आठ हो जाएगा। इस तरह से जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेशनल इनोवेशन फाउंडेशन भारत में मवेशियों में होने वाली कृमियों के इलाज के लिए रासायनिक विधियों के विकल्प के रूप में यहाँ फिलिंग द ब्लैंक्स दिए हुए थे नामक एक स्वदेशी हर्बल दवा विकसित की गई है। वर्मी वेट हो जाएगा। विद्युत चुंबकीय प्रेरण की घटना के दौरान किसी कुंडली में प्रेरित ईएमएफ डैश के अनुक्रमानुपाती होता है। यह जो है चुंबकीय अभिवाह में परिवर्तन की दर के अनुक्रमानुपाती होता है। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ग्यारह सौ एक नंबर प्रश्न है, पुष्प का कौन सा भाग निषेचन के बाद फल के रूप में विकसित होता है? अंडाशय हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस स्थिति में अवतल दर्पण वास्तविक प्रतिबिंब निर्मित करता है? तो यहाँ पे तीन ऑप्शन दिए हुए थे। ऑप्शन वन में है जब वस्तु को फोकस और ध्रुव के मध्य रखा गया हो, दो में है जब वस्तु को अनंत पर रखा गया हो और तीन में है जब वस्तु को फोकस पर रखा गया हो। इस तरह से दो और तीन दोनों जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जब किसी तांबे के तार में 0.5 एम्पीयर की धारा प्रवाहित होती है तो इसके सिरों पर विभवांतर 5.0 वोल्ट है, तार का प्रतिरोध डैश है यानी क्या है 10.0 ओम है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, ताड़ोबा राष्ट्रीय उद्यान भारत के किस राज्य में स्थित है? महाराष्ट्र में। दो प्रतिरोध ए बीस ओम और बी तीस ओम समानांतर क्रम में संयोजित है। इस संयोजन को तीन वोल्ट की बैटरी में संयोजित किया गया है। बैटरी में प्रवाहित होने वाली धारा डैश है, यानी क्या है? 0.25 एम्पियर है। जब हम समूह के नीचे की ओर जाते हैं तो क्षारीय ऑक्साइड के निर्माण की प्रवृत्ति बढ़ती है। कौन सा आगम जैन धर्म में अहिंसा का वर्णन करता है? सूत्र करतांग सूत्र। नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए और सही उत्तर का चयन कीजिए। तो यहाँ पे दो कथन दिए हुए थे। कथन एक में है, भोजन को वायुरोधी कंटेनरों में रखने से ऑक्सीकरण को धीमा करने में मदद मिलती है। और दो में है, चिप्स विनिर्माता सामान्यतः चिप्स को ऑक्सीकृत होने से बचाने के लिए चिप्स के बैग को ऑक्सीजन जैसी गैस के साथ फ्लश करते हैं। इस तरह से कथन एक जो है सत्य हो जाएगा और कथन दो जो है वह सत्य हो जाएगा। वायु निगम अधिनियम उन्नीस सौ तिरपन के तहत कितनी एयरलाइनों का राष्ट्रीयकरण किया गया था? नौ एयरलाइनों का। किसी वस्तु को एक अवतल दर्पण के सामने 10 सेमी की दूरी पर रखा गया है। इसका प्रतिबिंब उसी ओर 15 सेमी की दूरी पर बनता है। दर्पण की फोकस दूरी डैश होगी, यानी क्या होगी? माइनस छः सी एम होगी। निम्न कथनों पर विचार कीजिए। तो यहाँ पे दो कथन दिए हुए थे। कथन ए में है, लाल प्रकाश की तरंग दैर्ध्य नीले प्रकाश की तरंग दैर्ध्य से लगभग 1.8 गुना अधिक होती है। और बी में है, जब सूर्य का प्रकाश वायुमंडल से गुजरता है तो सूक्ष्म कण लाल प्रकाश की तुलना में नीले प्रकाश को अधिक तीव्रता से प्रकीर्णित करते हैं। उपरोक्त में से कौन से कथन हमें स्वच्छ आकाश के नीले रंग को समझाने में मदद करते हैं? ए और बी दोनों जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, सेट नंबर तीस group d exam एक सितंबर 2022 के थर्ड शिफ्ट के क्वेश्चन को देखेंगे। यहाँ पे ग्यारह सौ बारह नंबर प्रश्न है, जब किसी चालक पर 24 वोल्ट का विभव आरोपित किया जाता है और छियानवे एम ए की धारा उसमें से होकर प्रवाहित होती है तो चालक का प्रतिरोध डैश होगा, यानी कितना होगा? 250 ओम होगा। भारत सरकार की किस योजना का लक्ष्य अल्पसंख्यक समुदायों के छात्रों को सशक्त बनाना तथा उन्हें प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए तैयार करना? नया सवेरा। सुमी बैप्टिस्ट चर्च भारत के किस राज्य में स्थित है? नागालैंड में। मानव शरीर का इनमें से कौन सा भाग शल्की उपकला से अस्त्रित नहीं होता है? तो चार ऑप्शन दिए हुए थे। ऑप्शन ए में है त्वचा, बी में है मुख, सी में है वृक्क नलिकाएं और डी में है ग्रसिका। तो वृक्क नलिकाएं यानी ऑप्शन सी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत श्रृंखला हिमालय पर्वतमाला का भाग नहीं है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हुए थे। ऑप्शन ए में है काराकोरम पर्वत श्रृंखला, बी में है महादेव पर्वत श्रृंखला, सी में है जंस्कर पर्वत श्रृंखला और डी में है पीर पंजाल पर्वत श्रृंखला। तो महादेव पर्वत श्रृंखला यानी ऑप्शन बी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। फेरम सल्फेट क्रिस्टल के पूर्ण अपघटन के दौरान कौन सी गैस निकलती है? SO2 और SO3 दोनों। जब प्रतिरोधकों को श्रेणी क्रम में संयोजित किया जाता है तो प्रत्येक प्रतिरोध में विभवांतर डैश होगा, यानी प्रतिरोध के समानुपाती होगा। यहाँ पे डैश दिए हुए थे। फिर पूछे गए थे हाइड्रोकार्बनों के अल्कलाइन समूह का पहला सदस्य है, एथाइन हो जाएगा। कौन सा प्रकाश संश्लेषण में उत्पन्न अवशिष्ट उत्पाद है? ऑक्सीजन हो जाएगा।
मैग्नीशियम, क्लोरीन, एल्यूमिनियम, सल्फर में से कौन सा तत्व सर्वाधिक विद्युत ऋणात्मक तत्व है? क्लोरीन हो जाएगा। इनमें से कौन सा मुद्दा बड़े बांधों से संबंधित समस्या नहीं है? तो चार ऑप्शन दिए हुए थे। ऑप्शन ए में है वनों की कटाई और जैविक विविधता की हानि, बी में है लोगों का विस्थापन, सी में है सिंचाई के लिए जल का संग्रहण और डी में है शामिल लागतों की तुलना में कम लाभ। इस तरह से ऑप्शन सी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक रासायनिक समीकरण में तीर का सिरा किस ओर इंगित करता है? उत्पाद की ओर। मोटर के आर्मेचर की घूर्णन की दिशा, यहाँ पर फिलिंग द ब्लैंक्स दिए हुए थे, की सहायता से ज्ञात की जा सकती है, यानी फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम की सहायता से जो है ज्ञात की जा सकती है। मेंडलीफ की आवर्त सारणी ने तत्व के परमाणु द्रव्यमान और उनके, यहाँ पर फिलिंग द ब्लैंक्स दिए हुए थे, के बीच के संबंधों का परीक्षण किया था, भौतिक और रासायनिक गुणधर्मों दोनों का। सकल राजकोषीय घाटा ज्ञात करने के लिए किस सूत्र का उपयोग किया जाता है? कुल व्यय राजस्व प्राप्तियां प्लस गैर ऋण सृजक पूंजीगत प्राप्तियां। इस तरह से जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक पारिस्थितिक तंत्र की खाद्य श्रृंखला और उससे होने वाले ऊर्जा प्रवाह से संबंधित कुछ कथन नीचे दिए गए हैं, गलत कथन का चयन कीजिए। तो यहाँ पे चार कथन दिए हुए थे। कथन ए में है ऐसे सभी जीव जो उत्पादक नहीं है वे उपभोक्ता होते हैं। बी में है एक अकेला जीव एकाधिक पोषी स्तरों पर भोजन प्राप्त कर सकता है। सी में है जीव का पोषी स्तर जितना निम्न होता है उसमें उतनी ही कम ऊर्जा होती है। और डी में है खाद्य जाल में दो या दो से अधिक खाद्य श्रृंखलाएं शामिल होती है। इस तरह से ऑप्शन सी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। भारत की पहली पंचवर्षीय योजना की अवधि, यहाँ पर फिलिंग द ब्लैंक्स दिए हुए थे, तक थी, जो मुख्यतः प्राथमिक क्षेत्रों के विकास पर केंद्रित थी, उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन तक थी। यह एक निश्चित आकृति का एकाकोशिकीय जीव है जिसमें भोजन ग्रहण करने के लिए एक विशिष्ट स्थान होता है और अपने भोजन को उस स्थान तक ले जाने के लिए रोम जैसी संरचनाओं जिन्हें पक्ष्माभिका कहा जाता है का प्रयोग करता है। इस जीव का नाम बताइए। पैरामीशियम हो जाएगा। निम्न में से किसका क्वथनांक सर्वाधिक है? तो चार ऑप्शन दिए हुए थे। ए में है सी ए ओ, बी में है एल आई सी एल, सी में है सी ए सी एल टू और डी में है एन ए सी एल। तो सी ए ओ यानी कैल्शियम ऑक्साइड जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उपभोक्ता सिद्धांत लोगों द्वारा उनके या उनकी, यहाँ पर फिलिंग द ब्लैंक्स दिए हुए थे, को व्यय करने संबंधी निर्णय लेने के तरीकों से संबंधित है। धन हो जाएगा। चित्र में प्रदर्शित किए गए अनुसार एक प्रकाशिक उपकरण एक्स वस्तु ए बी के लिए प्रतिबिंब सी डी निर्मित करता है। उपकरण एक्स एक डैश है यानी क्या है? अवतल दर्पण है। निम्नलिखित में से किसे प्रकाश के प्रकीर्णन की परिघटना का उपयोग करके नहीं समझाया जा सकता है? तो चार ऑप्शन दिए हुए थे। ऑप्शन ए में सूर्योदय के समय सूर्य का लाल होना, बी में खतरे के संकेतों के लिए लाल रंग का प्रयोग किया जाना, सी में है तारों का टिमटिमाना और डी में है आसमान का नीला रंग। इस तरह से तारों का टिमटिमाना यानी ऑप्शन सी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। किसी चालक को 6 वोल्ट की बैटरी से संयोजित किया गया है। मान लीजिए कि चालक के सिरों के बीच विभवांतर V1 है। इसे 9 वोल्ट की बैटरी के साथ संयोजित किए जाने पर रूपांतर V2 हो जाता है। V1 by V two का मान क्या होगा? टू बाई थ्री हो जाएगा। आशी अपना कपड़ा साफ करने के लिए गलती से डिटर्जेंट के स्थान पर एक अज्ञात विलय का उपयोग करती है। उसके कपड़ों का रंग फीका पड़ जाता है। यह विलय डैश हो सकता है, यानी क्या हो सकता है? ब्लीचिंग पाउडर हो सकता है। कोलकाता में स्थित सूक्ष्म ऋणदाता बंधन फाइनेंशियल सर्विस को किस वर्ष में सार्वभौमिक बैंक शुरू करने के लिए आरबीआई द्वारा सैद्धांतिक मंजूरी प्रदान की गई थी? 2014 में। सी सिक्स एच बारह O six plus six O two जब ये अभिक्रिया करेगा तो six C O two plus six H two O plus ऊर्जा दी गई अभिक्रिया के लिए विशिष्ट नाम क्या है? श्वसन है। भारत में लू हवाओं का संबंध सामान्यतः किस मौसम से है? गर्मी के मौसम से। राज्य चुनाव आयोग, यहाँ पर फिलिंग द ब्लैंक्स दिए हुए थे, के चुनाव आयोजित नहीं करता है। राज्य विधानसभाओं के लिए चुनाव आयोजित नहीं करता है। जब मेंडल ने मटर के पौधों में दो लक्षणों की वंशागति का अध्ययन किया तो उन्हें F2 पीढ़ी में पौधों के लिए क्या फेनोटाइपिक अनुपात मिला? नौ अनुपात तीन अनुपात तीन अनुपात वन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने सुझाव दिया कि जीवन की उत्पत्ति सरल अकार्बनिक पदार्थों से हुई होगी? जे बी एस हल्दाने ने। भारत के स्वतंत्रता संग्राम से संबंधित निम्नलिखित में से कौन सी घटना उसके घटित होने के वर्ष से सुमेलित है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हुए थे। ऑप्शन ए में है उन्नीस सौ अट्ठाईस भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज के लिए प्रस्ताव पारित किया। बी में है उन्नीस सौ बत्तीस में डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने दलित को डिप्रेस्ड क्लासेस एसोसिएशन में संगठित किया। सी में है उन्नीस सौ अठारह में जनरल डायर ने जलियांवाला बाग में एक सभा पर गोलियां चलवाई। और डी में है उन्नीस सौ बाईस में चौरा चौरी कांड के प्रत्यक्ष परिणाम के रूप में महात्मा गांधी ने राष्ट्रीय स्तर पर असहयोग आंदोलन को रोक दिया। इस तरह से ऑप्शन डी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। निचले अक्षांशों के उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों से उच्च समशीतोष्ण और उपध्रुवीय क्षेत्रों में बहने वाली जल धाराओं को डैश कहा जाता है, यानी क्या कहा जाता है? उष्ण धाराएं कहा जाता है। एटीपी में टर्मिनल लिंक को तोड़ने के लिए पानी का उपयोग करने पर कितनी ऊर्जा उत्सर्जित होती है? 30.5 किलो जूल पर मोल हो जाएगा। भारत में बैसाखी का त्यौहार डैश महीनों में मनाया जाता है, यानी अप्रैल महीनों में मनाया जाता है। भारत में संघ की कार्यपालिका का संवैधानिक प्रमुख कौन होता है? राष्ट्रपति। जब चुंबकीय क्षेत्र उत्तर की ओर कार्य कर रहा हो और धारा चालक के माध्यम से पूर्व से पश्चिम की ओर प्रवाहित हो तो चालक डैश दिशा में आगे बढ़ेगा, यानी जो है नीचे की ओर आगे बढ़ेगा। 1.0 cm आकार वाली किसी वस्तु को एक 16 cm फोकस दूरी वाले अवतल दर्पण के सामने 24 cm की दूरी पर रखा गया है। निर्मित प्रतिबिंब डैश होगा और इसकी ऊंचाई डैश होगी, यानी निर्मित प्रतिबिंब जो है उल्टा होगा और ऊंचाई जो है 2.0 cm होगी। सूर्य से आने वाली किरणें वायुमंडल द्वारा अपवर्तित होती है, इसके कारण आभासी सूर्यास्त वास्तविक सूर्यास्त से लगभग डैश होता है, यानी जो है दो मिनट बाद होता है। उन्नीस सौ तिरानवे में भारत सरकार ने मानव अधिकारों के उल्लंघन की निगरानी के लिए एक संस्था एनएचआरसी की स्थापना की थी। एनएचआरसी का पूर्ण रूप क्या है? नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, सेट नंबर इकतीस group D Exam दो सितंबर 2022 के फर्स्ट शिफ्ट के क्वेश्चन को देखेंगे। यहाँ पे ग्यारह सौ इक्यावन नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से द्विविस्थापन अभिक्रिया की पहचान कीजिए। तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हुए थे। ऑप्शन एक में है two A G C L solid जब दो पार्ट में टूटेगा two A G solid plus C L two gas बन जाएगा। टू में है M G solid plus two H C L A Q यानी जलीय, जब यह अभिक्रिया करेगा तो वह M G C L two A Q यानी जलीय प्लस एच टू गैस जो है बन जाएगा। तीन में है two K B R A Q यानी जलीय plus B A L two A Q जलीय, जब यह अभिक्रिया करेगा तो वह टू के एल ए क्यू यानी जलीय plus B A B R two S यानी सॉलिड जो है बन जाएगा। और फोर में है P B solid plus C U C L two जब यह अभिक्रिया करेगा तो यह P B C L two plus C U solid जो है बन जाएगा। इस तरह से ऑप्शन थ्री जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। किस तत्व में सर्वाधिक प्रभावी नाभिकीय आवेश होता है? तो यहाँ पे चार तत्व दिए हुए थे। सी जो है एस्कॉर्बिक एसिड है, एफ जो है फ्लोरीन है, एल आई जो है लिथियम है और बी जो है बोरॉन है। तो एफ यानी फ्लोरीन जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। भारत में उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वनों में डैश के बीच वर्षा होती है, यानी सत्तर से दो सौ सीएम के बीच जो है वर्षा होती है। किसी वस्तु को एक अवतल दर्पण के सामने इसकी फोकस दूरी के बराबर दूरी पर रखा गया है, प्रतिबिंब डैश बनेगा यानी अनंत पर बनेगा। यदि किसी चालक से गुजरने वाली धारा को दोगुनी कर दी जाए और विभवांतर को तीन गुनी कर दी जाए तो शक्ति में डैश वृद्धि होगी, यानी जो है छह गुनी वृद्धि होगी। निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधि पर्यावरण के अनुकूल है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हुए थे। ऑप्शन ए में है गगनचुंबी इमारतों का निर्माण, बी में है बिजली के उत्पादन के लिए सौर ऊर्जा का उपयोग, सी में है गर्मी के दिनों में एसी और कूलर का उपयोग करना और डी में है खरीदारी के लिए पॉलीथीन बैग का उपयोग करना। इस तरह से ऑप्शन बी जो है इसके करेक्ट आंसर हो जाएगा। मरुश्री यहाँ पर फिलिंग द ब्लैंक्स दिए हुए थे के दौरान आयोजित की जाने वाली एक रेगिस्तान शोभा यात्रा है, जैसलमेर डेजर्ट फेस्टिवल हो जाएगा। आहार नाल में भोजन की गति शरीर की चिकनी पेशियों द्वारा होती है। निम्नलिखित में से किस विकल्प में शामिल सभी अंगों में चिकनी पेशियां होती है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हुए थे। ऑप्शन ए में है आंख की आयरिन, फेफड़ों की श्वासनियों, मूत्रवाहिनियों। बी में है हृदय, आंख की आयरिन, अस्थियों। सी में है अस्थियों, मूत्रवाहिनियों, फेफड़ों की श्वासनियों और डी में है रक्तवाहिनियों, मूत्रवाहिनियों, अस्थियों। इस तरह से ऑप्शन ए जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। माइक्रो फाइनेंस के संदर्भ में सही मिलान का चयन करें। तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हुए थे। ए में है मोहम्मद यूनुस ग्रामीण बैंक, बी में है ग्रामीण बैंक भूटान, सी में है मोहम्मद यूनुस विश्वास बैंक और डी में है मोहम्मद यूनुस श्रीलंका। इस तरह से मोहम्मद यूनुस ग्रामीण बैंक यानी ऑप्शन ए जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर फिलिंग द ब्लैंक्स दिए हुए थे, फिर पूछे गए थे नामक संकीर्ण समुद्री प्रणाल श्रीलंका को भारत से अलग करता है, पाक जल डमरू मध्य हो जाएगा।
यदि 6 ओम, 9 ओम और 6 ओम के प्रतिरोध समानांतर क्रम में संयोजित है तो परिणामी प्रतिरोध डैश होगा, यानी 2.25 ओम होगा। निम्न में से कौन सा गुणधर्म आवर्त सारणी में तत्वों की स्थिति के अधीन नहीं होता है? जैसे कि ऑप्शन दिए हुए थे, संयोजकता, परमाणु आकार, तत्वों का रंग, ब्रह्मतम कोशों में मौजूद इलेक्ट्रॉन। तो तत्वों का रंग जो है इसके करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन से बिंदु हमेशा लेंस के मुख्य अक्ष पर स्थित होते हैं? तो यहाँ पे तीन ऑप्शन दिए हुए थे। ऑप्शन वन में है अपवर्तन बिंदु, टू में है प्रकाशिक केंद्र और थ्री में है आपतन बिंदु। तो केवल टू जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। धारावाही चालक के चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र, यहाँ पर डैश दिए हुए थे, दूरी में वृद्धि के साथ घटता है। नाबार्ड और इसमें से किस संगठन ने संयुक्त रूप से नीलम्बुर जनजाति के लोगों द्वारा तैयार किए गए वन उत्पादों के विपणन हेतु आदावी ब्रांड लॉन्च किया गया? जन शिक्षण संस्थान। ग्राम पंचायत का गठन सामान्यतः डैश वर्ष के लिए होता है, ये जो है पाँच वर्ष के लिए होता है। यहाँ पर फिलिंग द ब्लैंक्स दिए हुए थे। फिर पूछे गए थे, मैं तमिल भाषा को भारत की शास्त्रीय भाषा घोषित किया गया था 2004 में। भारत का सर्वोच्च कानून अधिकार यानी लॉ ऑफिसर कौन होता है? भारत के अटॉर्नी जनरल। कोई प्रकाश किरण वायु में रखे कांच के प्रिज्म के एक अपवर्तक पृष्ठ ए बी पर आपतित होती है और अन्य अपवर्तक पृष्ठ ए सी से बाहर निकलती है। निम्न कथनों पर विचार कीजिए। तो यहाँ पे दो कथन दिए हुए थे। कथन ए में है पृष्ठ ए बी पर अपवर्तन कोण आपतन कोण से कम होता है और बी में है पृष्ठ ए सी पर अपवर्तन कोण आपतन कोण से अधिक होता है। उपरोक्त में से कौन से कथन सही है? ए और बी दोनों हो जाएगा। निम्नलिखित कथनों में से कौन से कथन सही है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हुए थे। ऑप्शन ए में है अजैव निम्नीकरणीय पदार्थ पारिस्थितिक तंत्र के विभिन्न घटकों यानी मेंबर्स की सहायता करते हैं। बी में है जैव निम्नीकरणीय पदार्थ पर्यावरण में लंबे समय तक बने रहते हैं। सी में है एंजाइम जीवाणु या अन्य मृतजीवी जैव निम्नीकरणीय पदार्थों पर क्रिया करते हैं और उन्हें अपघटित करते हैं। और डी में है अजैव निम्नीकरणीय पदार्थ ऊष्मा और दाब जैसी भौतिक प्रक्रियाओं द्वारा अपघटित नहीं हो सकते हैं। इस तरह से ऑप्शन सी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वेद को कर्मकांड ग्रंथ यानी बुक ऑफ रिचुअल्स के रूप में जाना जाता है? यजुर्वेद को। निम्नलिखित में से कौन से प्लास्टर ऑफ पेरिस के उपयोग नहीं है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हुए थे। ऑप्शन वन में है कांच, साबुन और कागज के विनिर्माण में। टू में है टूटी हुई हड्डियों को सहारा देने के लिए लगाए जाने वाले प्लास्टर में। तीन में है खिलौनों और सजावटी सामान बनाने में तथा सतहों को चिकना करने के लिए। और चार में है वायु रोधन यानी एयर टाइट व्यवस्था की आवश्यकताओं वाली रसायन विज्ञान प्रयोगशालाओं में उपकरण में वायु अंतरालों को सील करने के लिए। इस तरह से केवल वन जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्रधानमंत्री रोजगार योजना यानी पी एम आर वाई कब शुरू की गई थी? उन्नीस सौ तिरानवे में। किस योजना का उद्देश्य ग्रामीण क्षेत्र के लिए संधारणीय प्रौद्योगिकियों के विकास पर केंद्रित एक प्रयोगशाला स्थापित करना है? क्रॉस कटिंग और भविष्यवादी पहले। आत्माराम पांडुरंगा द्वारा स्थापित, यहाँ पे फिलिंग द ब्लैंक्स दिए हुए थे, धार्मिक और सामाजिक सुधार का एक आंदोलन था। प्रार्थना समाज हो जाएगा।
मेंडल के प्रयोग में जब एफ वन पीढ़ी के पौधे स्वपरागित थे तो जीन प्रारूपी अनुपात क्या था? वन अनुपात टू अनुपात वन था। यहाँ पर फिलिंग द ब्लैंक्स दिए हुए थे। फिर पूछे गए थे, नदी छोटा नागपुर पठार से होकर बहती है, दामोदर। संयुक्त सूक्ष्मदर्शी से देखे जाने पर मानव गाल की कोशिकाओं की स्लाइड और प्याज के छिलके की स्लाइड के बीच दिखाई देने वाला मुख्य अंतर क्या है? प्याज के छिलके की कोशिकाओं में कोशिका भित्ति की उपस्थिति। छियासवें संविधान संशोधन के अधिनियम 2002 के माध्यम से कौन सा मौलिक कर्तव्य जोड़ा गया था? ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य। भारत में न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम पांचवी पंचवर्षीय योजना डैश वर्ष में शुरू किया गया था, यानी पहले वर्ष में जो है शुरू किया गया था। कौन सा तत्व तांबे से अधिक अभिक्रियाशील नहीं है? तो यहाँ पे चार तत्व दिए हुए थे, एजी यानी सिल्वर, जेडएन यानी जिंक, एफई यानी आयरन, पीबी यानी लीड। तो एजी यानी सिल्वर जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कौन सा साइक्लोहेक्सेन का सूत्र है? जैसे कि ऑप्शन दिए हुए थे सी सिक्स एच बारह, सी सिक्स एच चौदह, C six H ten, C six H six. तो सी सिक्स एच बारह जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। दस ओम, पंद्रह ओम और तीस ओम के तीन प्रतिरोध समानांतर क्रम में संयोजित है। इस संयोजन का प्रतिरोध डैश होगा, यानी जो है पांच ओम हो जाएगा। जन्म नियंत्रण की शल्य चिकित्सा विधियों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो यहाँ पे चार कथन दिए हुए थे। कथन ए में है, पुरुषों में शुक्र वाहिकाओं को और महिलाओं में अंडवाहिनियों को अवरुद्ध कर दिया जाता है। बी में है, यह अधिक प्रभावी विधियां नहीं है। सी में है, ये युग्मक परिवहन को अवरुद्ध करते हैं और निषेचन को रोकते हैं। और डी में है, इन्हें बंध्यकरण प्रक्रिया भी कहा जाता है। इस तरह से ऑप्शन बी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम में अंगूठे और माध्यम उंगली के बीच का कोण कितना होता है? 90 डिग्री। नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए और सही उत्तर का चयन कीजिए। तो यहाँ पे दो कथन दिए हुए थे। कथन वन में है अधिकांश कार्बन यौगिक विद्युत के सुचालक होते हैं, और कथन दो में है कार्बन यौगिक के अणुओं के बीच आकर्षण बल अधिक प्रबल नहीं होते हैं। इस तरह से कथन दो जो है सत्य हो जाएगा और कथन एक जो है वह सत्य हो जाएगा। कौन सा जीव परजीवी पोषण युक्ति को दर्शाता है? जैसे कि ऑप्शन दिए हुए थे अमीबा, ईस्ट, मशरूम, अमरबेल। तो अमरबेल जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। धूप के दौरान बादल सफेद दिखाई देते हैं क्योंकि बादलों में मौजूद कण सूर्य से आने वाले श्वेत प्रकाश में मौजूद विभिन्न रंगों की तरंग दैर्ध्य की तुलना में डैश होते हैं और श्वेत प्रकाश के सभी रंग डैश मात्रा में प्रकीर्णित होते हैं। ये जो है बड़े और लगभग समान होते हैं। सरकारी बजट में जब राष्ट्र द्वारा किए गए खर्च आय स्रोत से अधिक होते हैं तो आय और व्यय के बीच अंतर को क्या कहा जाता है? बजट घाटा कहा जाता है। निम्नांकित चित्र मनुष्य में दांतों के क्रमिक क्षय के विभिन्न चरणों को दर्शाता है। दांतों के क्षय से संबंधित निम्नलिखित कथनों में से एक के अलावा अन्य सभी सही है। गलत कथन की पहचान कीजिए। तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हुए थे। ऑप्शन ए में है इनमें जीवाणु की कोई भूमिका नहीं होती है, यह विषाणु जनित होता है। बी में है मुंह में बचे हुए भोजन पर जीवाणु सक्रिय हो जाते हैं। सी में है अम्ल इनेमल का मृदीकरण कर देते हैं जिनकी वजह से दांतों में दर्द और दांत क्षय होता है। और डी में है जीवाणु शर्कराओं का विघटन करके अम्ल उत्पन्न करते हैं। इस तरह से ऑप्शन ए जो है इसके करेक्ट आंसर हो जाएगा।
निम्न कथनों पर विचार करते हुए सही उत्तर का चयन कीजिए। तो यहाँ पे दो कथन दिए हुए थे। कथन एक में है अभिक्रियाशीलता श्रेणी में सबसे ऊपर स्थित धातुएं अत्यधिक अभिक्रियाशील होती है और दो में है अभिक्रियाशीलता श्रेणी में सबसे ऊपर स्थित धातुएं उनके यौगिक के वैद्युत अपघटनी अपचायक द्वारा प्राप्त की जा सकती है। इस तरह से दोनों कथन जो है सत्य हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, सेट नंबर बत्तीस Group D Exam दो सितंबर 2022 के सेकेंड शिफ्ट के क्वेश्चन को देखेंगे। यहाँ पे ग्यारह सौ बानवे नंबर प्रश्न है, युवा महिलाओं का किशोरा अवस्था में मां बनने का एक संभावित कारण क्या है? पारिवारिक और सामाजिक दबाव। भारत में पंचायत यानी अनुसूचित क्षेत्रों तक विस्तार अधिनियम पेशा अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया था? उन्नीस सौ छियानवे में। कौन सा तत्व ना तो धातु है और ना ही अधातु है? तो यहाँ पे चार तत्व दिए हुए थे, पी यानी फास्फोरस, एम जी यानी मैग्नीशियम, एल यानी एल्यूमिनियम, जी ई यानी जर्मेनियम। तो जर्मेनियम जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। यह पाया गया है कि किसी कांच के प्रिज्म द्वारा श्वेत प्रकाश के वर्ण विक्षेपण के दौरान कोई रंग घटक जितना अधिक मुड़ता है उस रंग घटक के लिए कांच का अपवर्तनांक उतना ही अधिक होता है। यदि यू जी, एच वाई और एल जी क्रमशः नीले, पीले और हरे प्रकाश के लिए अपवर्तनांक है तो इसके बीच कौन सा संबंध सही है? U B greater than U G greater than U Y हो जाएगा। कोयले और पेट्रोलियम के संरक्षण के कुछ कारण नीचे दिए गए हैं, गलत विकल्प का चयन कीजिए। तो यहाँ पे चार विकल्प दिए हुए थे। तो विकल्प ए में है विवेकपूर्ण उपयोग पर भी वायु प्रदूषण बढ़ता है, बी में है नागरिकों का पैसा बचता है, सी में है यह जलवायु परिवर्तन के प्रभाव को कम करता है और डी में है इससे महासागरों का अम्लीकरण नहीं होता है जो जलीय जंतुओं के मृत्यु का कारण है। इस तरह से ऑप्शन ए जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कुमाऊं हिमालय यानी हिमालय के पूर्व पश्चिम विभाजन के अनुसार किन दो नदियों के बीच स्थित है? सतलुज और काली। सात क्रम का पांच दिवसीय धार्मिक उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? मेघालय में। पादपों की कार्बन और ऊर्जा आवश्यकताओं की पूर्ति किस प्रक्रिया द्वारा होती है? प्रकाश संश्लेषण द्वारा। भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद कहता है कि किसी व्यक्ति को उसके प्राण या दैहिक स्वतंत्रता से विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अनुसार ही वंचित किया जाएगा, अन्यथा नहीं? अनुच्छेद इक्कीस हो जाएगा। यहाँ पे बारह सौ एक नंबर प्रश्न है, कौन सा सार्वजनिक वस्तुओं यानी पब्लिक गुड्स का अभिलक्षण है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हुए थे। ऑप्शन ए में है गैर प्रतिद्वंदिता यानी नॉन रिवलरी, बी में है वर्ज्य यानी एक्सक्लूडेबल, सी में है लोच यानी इलास्टिसिटी और डी में है लोचहीनता यानी इन इलास्टिसिटी। इस तरह से ऑप्शन ए जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। योजना आयोग की स्थापना डैश को हुई थी और योजना युग की शुरुआत एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन से पहली पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन की शुभारंभ के साथ हुई थी। ये जो है पंद्रह मार्च उन्नीस सौ पचास को हुई थी। जंतुओं में श्वसन सतह की कुछ विशेषताओं का उल्लेख नीचे किया गया है, गलत विकल्प का चयन कीजिए। तो यहाँ पे चार विकल्प दिए हुए थे। विकल्प ए में है यह बहुत मोटी होती है, बी में है इस क्षेत्र में वायु को अंदर आने और बाहर ले जाने के लिए एक तंत्र मौजूद होता है, सी में है इसका सतही क्षेत्रफल बड़ा होता है और डी में है यह सामान्यतः शरीर के अंदर स्थित होती है। इस तरह से ऑप्शन बी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। किस वेद में ऋणताओं यानी वर्सेस की संख्या सर्वाधिक है? ऋग्वेद हो जाएगा।
मिल्क ऑफ मैग्नीशियम का पीएच मान लगभग डैश होता है, यानी 10.4 होता है। कौन सा तत्व प्रकृति में सर्वाधिक धात्विक है? तो यहाँ पे चार तत्व दिए हुए थे, बेरियम, कैल्शियम, स्ट्रोटियम और बेरिलियम। तो बेरियम जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी विधि एक शल्य चिकित्सा पद्धति है जिसका उपयोग पुष्प के शुक्राणु के स्थानांतरण को रोकने के लिए किया जाता है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हुए थे। ऑप्शन ए में है कॉन्डोम का इस्तेमाल किया जाता है, बी में शुक्रवाहिका को अवरुद्ध किया जाता है, सी में है डिंबवाहिनी नली को अवरुद्ध किया जाता है और डी में है कॉपर टी प्रविष्ट की जाती है। इस तरह से ऑप्शन बी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। केंद्रीय हिंदी संस्थान भारत सरकार के शिक्षा मंत्रालय के उच्च शिक्षा विभाग द्वारा 1960 में स्थापित एक स्वायत्त शैक्षणिक संस्था है। इसका मुख्यालय कहाँ स्थित है? आगरा में। यदि किसी चालक का प्रतिरोध दोगुना कर दिया जाता है तो उत्पन्न ऊष्मा डैश होगी, यानी दोगुनी होगी। किसके पास केंद्रीय वित्त मंत्री के रूप में अपने कार्यकाल के दौरान 10 बजट पेश करके स्वतंत्र भारत के इतिहास में सबसे अधिक बजट पेश करने का रिकॉर्ड है? मोरारजी देसाई हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा कोशिकीय घटक अधिकांश प्रकेंद्रियों में मौजूद नहीं होता है? तो चार ऑप्शन दिए हुए थे, राइबोसोम, कोशिका भित्ति, कोशिका द्रव और केंद्रक झिल्ली। तो केंद्रक झिल्ली यानी ऑप्शन डी जो है करेक्ट हो जाएगा। द्विविस्थापन अभिक्रिया के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो चार ऑप्शन दिए हुए थे। ऑप्शन ए में है दो अभिकारकों के बीच आयनों का विनिमय, बी में है उत्पादों की संख्या एक होनी चाहिए, सी में है केवल एक अभिकारक की आवश्यकता होती है और डी में है अभिकारक कार्बनिक होना चाहिए। इस तरह से ऑप्शन ए जो है करेक्ट हो जाएगा। नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए और सही उत्तर का चयन कीजिए। तो यहाँ पर दो कथन दिए हुए थे। कथन एक में है बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र N A H C O three है और कथन दो में है इसका उपयोग सोडा एसिड अग्निशामकों में किया जाता है। इस तरह से दोनों कथन जो है सत्य हो जाएगा। किसी वस्तु को एक 9 cm फोकस दूरी पर उत्तल दर्पण के सामने 18 cm की दूरी पर रखा गया है, इसका प्रतिबिंब डैश दूरी पर बनेगा, यानी 6 cm की दूरी पर बनेगा। दो प्रतिरोध ए 10 ओम और बी 20 ओम समानांतर क्रम में संयोजित है। इस संयोजन को 6 वोल्ट की बैटरी से संयोजित किया गया है। ए और बी में प्रवाहित होने वाली धाराएं क्रमशः डैश है, यानी 0.6 एम्पियर और 0.3 एम्पियर है। यहाँ पर फिलिंग द ब्लैंक्स दिए हुए थे। फिर पूछा गया था पहला made in India peta scale super computer है जिसे मार्च 2022 में आईआईटी रुड़की में परिनियोजित किया गया था। इसकी सुपर कंप्यूटिंग क्षमता 1.66 पेटाफ्लॉप्स है। परम गंगा हो जाएगा। एक मीथेन गैस अणु के दहन से क्रमशः डैश कार्बन डाइऑक्साइड और डैश जल के अणु बनते हैं। ये जो है वन कार्बन डाइऑक्साइड और टू जल के अणु बनते हैं। इनमें से कौन सा भारत में अधिदिष्ट कागजी मुद्रा यानी फीट मनी का उदाहरण नहीं है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हुए थे। ए में है रुपए एक का सिक्का, बी में है रुपए पाँच सौ का नोट, सी में है रुपए सौ का नोट और डी में है रुपए एक हजार का चेक। इस तरह से रुपए एक हजार का चेक यानी ऑप्शन डी जो है करेक्ट हो जाएगा।
किसी चालक के प्रतिरोध पर उसकी या उसकी डैश का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हुए थे, ए में तापमान, बी में मोटाई, सी में लंबाई और डी में आकृति। तो आकृति यानी ऑप्शन डी जो है करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधी जी ने छुआछूत के उन्मूलन और दलित वर्गों के उत्थान के लिए यहाँ पर फिलिंग द ब्लैंक्स दिए हुए थे, मैं हरिजन सेवक संघ की स्थापना की थी उन्नीस सौ बत्तीस में। निम्न में से कौन सा युग्म समान समजातीय श्रेणी में होगा? तो चार ऑप्शन दिए हुए थे। ऑप्शन ए में है C H three C H O और C H three O H, और बी में है C H three O H और H C double O H, C में है C two H five O H और C H three C double O H, और डी में है C H three C O C H three और C two H five C O C H three. इस तरह से ऑप्शन डी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अरुण प्रयोगशाला में एक प्रयोग कर रहा था, उसने फेरिक क्लोराइड का विलयन लिया और उसमें जिंक के कुछ छोटे टुकड़े डाल दिए। जब फेरिक क्लोराइड का पीला रंग लुप्त हो गया तो किस यौगिक का निर्माण हुआ था? Z N C L two का। बीस सी एम फोकस दूरी वाले उत्तल लेंस की क्षमता डैश होगी, यानी फाइव पॉइंट जीरो डी होगी। निम्न चित्र में हिरन किस स्तर यानी लेवल पर आएंगे? स्तर यानी लेवल टू पर। इनमें से किस जीव में तीन कोष्ठीय हृदय होता है? जैसे कि ऑप्शन दिए हुए थे मछली, मनुष्य, मेढक और पक्षी। तो मेढक इसका जो है करेक्ट हो जाएगा। किसी मोटर की कुंडली में धारा की दिशा डैश के द्वारा उत्क्रमित हो जाती है, यानी विभक्त वलय यानी स्प्लिट रिंग्स के द्वारा जो है उत्क्रमित हो जाती है। चुंबक के उत्तरी ध्रुव पर चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं डैश होती है, यानी ध्रुव से निकलने वाली रेखाएं होती है। यहाँ पर फिलिंग द ब्लैंक्स दिए हुए थे, फिर पूछे गए थे नदी मालवा के पठार से होकर बहती है, बेतवा नदी हो जाएगा। एक अवतल दर्पण 18.0 सीएम त्रिज्या वाले एक गोले के पृष्ठ के एक भाग से बनाया गया है। नई कार्तीय चिन्ह परिपाटी के अनुसार इसका मुख्य फोकस x बराबर डैश पर स्थित होगा, यानी माइनस नौ सी एम पर स्थित होगा। भारत में यहाँ पर फिलिंग द ब्लैंक्स दिए हुए थे। लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन की धारा उनतीस ए के प्रावधानों द्वारा शासित है या है राजनीतिक दलों का पंजीकरण। तो चलिए फ्रेंड्स सेट नंबर तैंतीस group D exam two सितंबर 2022 के थर्ड शिफ्ट के क्वेश्चन को देखेंगे। यहाँ पे बारह सौ इकतीस नंबर प्रश्न है, एक तत्व एक्स क्लोरीन के साथ मिलकर एक यौगिक XCl बनाता है। तत्व एक्स को आवर्त सारणी में बाईं ओर रखा गया है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन तत्व एक्स के लिए सही है? जबकि चार तत्व दिए हुए थे। तत्व वन में है इसमें एक संयोजी इलेक्ट्रॉन होता है, टू में है यह धातु है और ठोस है, और थ्री में है यह अधातु है और गैस है, फोर में है इसमें पांच संयोजी इलेक्ट्रॉन है। इस तरह से केवल वन, टू और थ्री जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। राज्यसभा के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो चार ऑप्शन दिए हुए थे। ऑप्शन ए में है प्रतिवर्ष इसके एक तिहाई सदस्य सेवानिवृत्त हो जाते हैं, बी में है प्रतिवर्ष इसके आधे सदस्य सेवानिवृत्त हो जाते हैं, सी में है प्रत्येक दूसरे वर्ष इसके एक तिहाई सदस्य सेवानिवृत्त हो जाते हैं, और डी में है प्रत्येक दूसरे वर्ष इसके वन बाई फाइव सदस्य सेवानिवृत्त हो जाते हैं। इस तरह से ऑप्शन सी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर फिलिंग द ब्लैंक्स दिए हुए थे, फिर पूछे गए थे चालक का प्रतिरोध कहलाता है बी और एल का अनुपात। जब बेकिंग सोडा को गर्म किया जाता है तो यह डैश जल और कार्बन डाइऑक्साइड में परिवर्तित हो जाता है, सोडियम कार्बोनेट हो जाएगा। पुरानी दिल्ली में लाल किले पर प्रधानमंत्री भारतीय राष्ट्रीय ध्वज को किस राष्ट्रीय त्यौहार पर फहराते हैं? स्वतंत्रता दिवस पर। इनमें से कौन सी भाषा भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल 22 भाषाओं में से एक शास्त्रीय भाषा है? जैसे कि ऑप्शन दिए हुए थे संस्कृत, बंगाली, संथाली, कोंकणी। तो संस्कृत जो है करेक्ट हो जाएगा। भारतीय रिजर्व बैंक की मुख्य भूमिका क्या है? यह भारत में वित्तीय क्षेत्र का समेकित पर्यवेक्षण करता है। अगला प्रश्न है, यहाँ पर फिलिंग द ब्लैंक्स दिए हुए थे, श्रृंखलन गुण को दर्शाता है। जैसे कि ऑप्शन दिए हुए थे नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन और हीलियम। तो कार्बन जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इनमें से किस अवशिष्ट को जीवाणु या अन्य मृत जीवी द्वारा विघटित किया जा सकता है? जैसे कि ऑप्शन दिए हुए थे चमड़ा, मलमूत्र, प्लास्टिक और कागज। तो प्लास्टिक इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्न को सुमिलित कीजिए। वन जो है बी को सुमिलित करेगा, टू जो है डी को सुमिलित करेगा, थ्री जो है सी को सुमिलित करेगा, फोर जो है ई को सुमिलित करेगा और फाइव जो है ए को सुमिलित करेगा। इसमें देखा जाए सी सिक्स एच सिक्स जो है वो बेंजीन को सुमिलित करेगा, एच टू सी बराबर सी एच टू जो है एथिलीन को सुमिलित करेगा, C H three C H O acetaldehyde को सुमिलित करेगा, C H three C O C H three जो है एसीटोन को सुमिलित करेगा और C H three C H three जो है एथेन को सुमिलित करेगा। इस तरह से जो है करेक्ट हो जाएगा। वह प्राकृतिक संस्थान कौन सा है जिससे पेट्रोल और डीजल प्राप्त किया जाता है? पेट्रोलियम। एडीपी को एटीपी अणुओं में भंडारित और स्थानांतरित करने की प्रक्रिया में कौन सा खनिज महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है? फास्फोरस। जुलाई 2022 में भारत ने उच्चतम न्यायालय ने भूल जाने के अधिकार यानी राइट टू बी फॉरगॉटन को एक और अधिक शक्ति प्रदान करने का आदेश दिया, जिसे शीर्षस्थ न्यायालय द्वारा 2017 के एक ऐतिहासिक फैसले में निजता के अधिकार के एक पहलू के रूप में स्वीकार किया गया है। यह नया आदेश किससे संबंधित है? सर्च इंजन और इंटरनेट से। चौहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम में ग्रामीण और शहरी क्षेत्र के बीच संक्रमणकालीन क्षेत्र के लिए डैश का प्रावधान है। ये जो है नगर पंचायत का प्रावधान है। एक प्रकाश किरण किसी अवतल दर्पण पर बिंदु एम पर आपतित होती है। किरण बिंदु एम को वक्रता केंद्र से मिलाने वाली रेखा के साथ 10 डिग्री का कोण बनाती है। किरण डैश के कोण पर परावर्तित होगी, 10 डिग्री हो जाएगा। पैगंबर मुहम्मद के कथनों या दैनिक शिक्षाओं को उनकी मृत्यु के बाद उनके अनुयायियों द्वारा संकलित किया गया और उसे डैश कहा जाता है, यानी क्या कहा जाता है? हदीस कहा जाता है। हड्डी किस प्रकार के ऊतकों का उदाहरण है? संयोजी ऊतक। भारत के उत्तरी मैदानों का वह भाग जिसमें प्राचीन जलोढ़ मौजूद है क्या कहलाता है? भांगर कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी धातु नहीं है? तो यहाँ पे चार धातु दिए हुए थे, पीबी यानी लीड, एससी यानी स्कैंडियम, जी यानी जर्मेनियम, एसआई यानी सिलिकॉन। तो सिलिकॉन जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कौन सा कण यानी मॉलिक्यूल संतान द्वारा किसकी लक्षण यानी ट्रेट की वंशानुगति को नियंत्रित करता है? पैतृक और मातृ डीएनए।
तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे बारह सौ इक्यावन नंबर प्रश्न है, भारतीय संविधान की कौन सी विशेषता आयरलैंड के संविधान से ली गई है? राज्य नीति के निर्देशक सिद्धांत हो जाएगा। जहां हवा के प्रवाह की दिशा अत्यधिक स्थिर हो उन क्षेत्रों में निर्मित अर्धचंद्राकार बालू के टीके क्या कहलाते हैं? बरकान कहलाते हैं।
निम्न में से किस स्थिति में कुंडली में कोई भी विभवांतर प्रेरित नहीं होगा? जैसे कि चार ऑप्शन दिए हुए थे। ऑप्शन ए में है किसी छड़ चुंबक के एक स्थिर कुंडली की ओर गतिमान होने पर, बी में है किसी कुंडली के एक स्थिर छड़ चुंबक की ओर गतिमान होने पर, सी में है कुंडली और छड़ चुंबक दोनों के समान चाल से समान दिशा में गतिमान होने पर, और डी में है कुंडली और छड़ चुंबक के समान चाल से एक दूसरे की ओर गतिमान होने पर। इस तरह से ऑप्शन सी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा आरेख मुख्य अक्ष के समानांतर आपतित प्रकाश किरण के लेंस के माध्यम से अपवर्तन के बाद के मार्ग को सही ढंग से निरूपित करता है? तो यहाँ पे फिगर में चार ऑप्शन दिए हुए थे और ऑप्शन टू नंबर जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। हृदय की धड़कन का पता लगाने में कौन सा यंत्र सहायक होता है? स्टेथोस्कोप। निम्न में से कौन सा क्षार यानी एल्कली नहीं है? जैसे कि ऑप्शन दिए हुए थे सी यू ओ एच के power whole two, B A O H के power whole two, N H four O H और एल आई ओ एच। तो सी यू ओ एच के पावर होल टू जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बाईस सौ वाट का एक इलेक्ट्रिक टोस्टर 220 वोल्ट पर संचालित होता है। इसकी कुंडली का प्रतिरोध डैश होगा, यानी जो है 22 ओम हो जाएगा। दो कुंडलियां ए और बी इस प्रकार है कि ए एक कुंजी और एक धारा नियंत्रण के माध्यम से एक बैटरी से संयोजित है और बी एक गैल्वेनोमीटर से संयोजित है। इन्हें एक दूसरे के समानांतर और एक दूसरे के निकट व्यवस्थित किया गया है। निम्न में से किस अवधि के दौरान बी में प्रेरित धारण नीचे वर्णित किए गए बाएं अनुसार होंगे? तो दो ऑप्शन दिए हुए थे और ऑप्शन ए में है जीरो से पचास एस ए धारा में स्थित रहती है और बी में है पचास से साठ एस ए में धारा नियत दर से घटती है। इस तरह से केवल बी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक वस्तु को 20 सीएम फोकस दूरी वाले उत्तल लेंस से 40 सीएम की दूरी पर रखा गया है। निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा प्रतिबिंब की प्रकृति और तुलनात्मक आकार का क्रमशः सही वर्णन करता है? वास्तविक, उल्टा और समान आकार का। भारत में जून यहाँ पर फिलिंग द ब्लैंक्स दिए हुए थे में पेट्रोल की कीमतों को मुक्त और निर्विनियमित किया गया 2010 में। नई कार्तीय चिन्ह परिपाटी का पालन करते हुए किसी उत्तल दर्पण का वक्रता केंद्र 18 सीएम पर स्थित है। इसका फोकस डैश पर स्थित होगा, यानी जो है 9 सीएम पर स्थित होगा। उस प्रक्रिया का नाम बताइए जिसके द्वारा प्रकाश संश्लेषण के विलेय उत्पादों को पादपों के अन्य भागों में पहुंचाया जाता है। स्थानांतरण। रॉयलेट एक्ट पारित किए जाने के समय ब्रिटिश भारत का वायसराय कौन था? Lord Chelmsford. M N O two plus four H C L जब यह अभिक्रिया करेगा तो वह M N C L two plus two H two O plus C L two अभिक्रिया में क्या होता है? तो एम एन ओ टू का एम एन सी एल टू में अपचयन होता है। वंशागति के नियमों यानी लॉ ऑफ इनहेरिटेंस का प्रतिपादन किसने किया? ग्रेगर मंडल ने।
इनमें से कौन सी अभिक्रिया विस्थापन अभिक्रिया का एक उदाहरण नहीं है? तो चार ऑप्शन दिए हुए थे। ऑप्शन ए में है F E plus C U S O four जब यह अभिक्रिया करेगा तो F E S O four plus C U जो है बन जाएगा। बी में है टू ए जी बी आर जब सूर्य के प्रकाश के साथ अभिक्रिया करेगा तो ये two A G plus B R two जो है बन जाएगा। सी में है Z N plus C U S O four जब यह अभिक्रिया करेगा तो Z N S O four plus C U जो है बन जाएगा। और डी में है P B plus C U C L two जब यह अभिक्रिया करेगा तो P B C L two plus C U जो है बन जाएगा। इस तरह से ऑप्शन बी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। लाल और पीली मिट्टी डैश और डैश के कुछ हिस्सों में आसानी से पाई जा सकती है। उड़ीसा और छत्तीसगढ़ के कुछ हिस्सों में जो है पाई जा सकती है। चार ओम प्रतिरोध प्राप्त करने के लिए बारह ओम के कितने प्रतिरोधों को समानांतर क्रम में संयोजित किया जाना चाहिए? तीन प्रतिरोधक को। तो चलिए फ्रेंड्स, सेट नंबर चौंतीस group D exam five सितंबर 2022 के फर्स्ट शिफ्ट के क्वेश्चन को देखेंगे। यहाँ पे बारह सौ उनहत्तर नंबर प्रश्न है, तमिलनाडु की आधिकारिक और सबसे प्रमुख भाषा तमिल का संबंध किस भाषा के परिवार से है? द्रविड़ से। किसने अष्टक नियम की खोज की और इसकी तुलना संगीत में पाए जाने वाले अष्टक से की? जॉन न्यूलैंड्स ने। भारत का इनमें से कौन सा बैंक सार्वजनिक क्षेत्र का बैंक है? जैसे कि ऑप्शन दिए हुए थे Tamil Nadu mercantile bank, Indian overseas bank, Bandhan bank और जो है इंडसइंड बैंक। तो इंडियन ओवरसीज बैंक जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ फिलिंग द ब्लैंक्स दिए हुए थे। पौध मासिक धर्म की समाप्ति को संदर्भित करता है रजोनिवृत्ति। यदि किसी एसी जनरेटर के आर्मेचर को तेजी से घुमाया जाता है तो यहाँ पे डैश दिए हुए थे तो प्रेरित विभवांतर बढ़ेगा। जवाहरलाल नेहरू ने निम्नलिखित में से किस अधिनियम को दासता का एक नया जवाहरलाल नेहरू ने निम्नलिखित में से किस अधिनियम को दासता का एक नया घोषण घोष जवाहरलाल नेहरू ने निम्नलिखित में से किस अधिनियम को दासता का एक नया घोषणा पत्र यानी ये न्यू कैरेक्टर ऑफ स्लेवरी के रूप में वर्गीकृत किया था? भारत सरकार अधिनियम 1935। मानव में कौन सा रोग सूर्य से आने वाले यूवी विकिरण के कारण होता है? त्वचा का कैंसर। कार्बन डाइऑक्साइड अणु में एक ऑक्सीजन परमाणु द्वारा एक कार्बन परमाणु के साथ कितने इलेक्ट्रॉन की साझेदारी की जाती है? दो। नदी जब बहते हुए अपने मार्ग के नीचे की ओर आती है और समुद्र से मिलती है तो वहां पर कई छोटे छोटे चैनलों में विभाजित हो जाती है, जिन्हें डैश के रूप में जाना जाता है, यानी वितरिकाओं के रूप में जो है जाना जाता है। पंचायती राज की त्रिस्तरीय प्रणाली की अनुशंसा पहली बार उन्नीस सौ सत्तावन में डैश के द्वारा की गई थी, यानी बलवंत राय मेहता समिति के द्वारा जो है की गई थी। किसी चुंबक के चारों ओर वह क्षेत्र जिसमें चुंबक द्वारा बल लगाया जाता है डैश कहलाता है, यानी जो है चुंबकीय क्षेत्र कहलाता है। वे अभिक्रियाएं जिनमें अभिकारकों के बीच आयनों का आदान प्रदान होता है क्या कहलाती है? द्विविस्थापन अभिक्रियाएं। भारत यहाँ पर फिलिंग द ब्लैंक्स दिए हुए थे। से general agreement of tariff and trade यानी गेट का सदस्य है उन्नीस से। वायु में कोई प्रकाश किरण अपवर्तन रूट टू वाले माध्यम से वायु को पृथक करने वाली सतह पर 45 डिग्री के कोण पर आपतित होती है। किरण माध्यम में डैश के कोणों पर अपवर्तित होगी, यानी 30 डिग्री के कोण पर जो है अपवर्तित होगी। मान लीजिए कि सशक्त बल के किसी अधिकारी को उसके महिला होने के कारण पदोन्नति से वंचित किया गया है, तो इस स्थिति में निम्नलिखित में से किस मौलिक अधिकार का उल्लंघन हो रहा है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हुए थे। ए में है संवैधानिक उपचारों का अधिकार, बी में है शोषण के विरुद्ध अधिकार, सी में है स्वतंत्रता का अधिकार और डी में है समानता का अधिकार। तो समानता का अधिकार यानी ऑप्शन डी जो है करेक्ट हो जाएगा। अर्थशास्त्र में कुल परिवर्तनीय लागत भागा उत्पादित उत्पाद की इकाइयां बराबर औसत परिवर्तनीय लागत होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईस्ट यानी खमीर में किण्वन के दौरान पायरुवेट किस उत्पादन में परिवर्तित हो जाता है? एथेनॉल और कार्बन डाइऑक्साइड में। पौधों द्वारा उत्पादित कई उत्सर्जी उत्पादों मनुष्य के लिए उपयोगी होते हैं। उस उत्पाद की पहचान कीजिए जो अंतःश्वसन किए जाने पर मनुष्य के लिए हानिकारक होता है, कार्बन डाइऑक्साइड। निम्न में से कौन सी धातुएं वैद्युत अपघटन द्वारा प्राप्त की जा सकती है? Sodium, zinc, elements gold, silver, magnesium, aluminium और कॉपर। तो सोडियम, मैग्नीशियम और एल्यूमिनियम जो है इसके करेक्ट आंसर हो जाएगा। 2.0 cm ऊंचाई वाली किसी वस्तु को एक 8.0 cm फोकस दूरी वाले अवतल दर्पण के सामने 6.0 cm की दूरी पर उसके मुख्य अक्ष पर रखा गया है। इसके प्रतिबिंब की ऊंचाई डैश होगी और यह डैश होगा, यानी प्रतिबिंब की ऊंचाई 2.0 से अधिक होगी और यह सीधा होगा। निम्नलिखित रासायनिक अभिक्रिया पर विचार कीजिए। तो यहाँ पे समीकरण दिए हुए थे, CO gas plus two H two gas जब अभिक्रिया करेगा तो यह P बन जाएगा। इस अभिक्रिया के उत्पाद P का पूर्वानुमान कीजिए, यानी P के स्थान पर जो है CH3OH जो है हो जाएगा। नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए और सही उत्तर का चयन कीजिए। तो यहाँ पे दो कथन दिए हुए थे। कथन एक में डोबेराइनर ने प्लेटिनम पर उत्प्रेरक के रूप में पहला परीक्षण किया और तत्वों के समान त्रिक की खोज की, जिससे तत्वों की आवर्त सारणी का विकास हुआ। और कथन दो में है जे डब्ल्यू डोबेराइनर जेना विश्वविद्यालय में रासायनिक विज्ञान और फार्मेसी के प्रोफेसर थे। इस तरह से दोनों कथन जो है सत्य हो जाएगा। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत के नागरिकों के मौलिक कर्तव्यों से संबंधित है? अनुच्छेद इक्यावन ए। किसी वस्तु को एक छह सीएम फोकस दूरी वाले अवतल दर्पण के सामने 24 सीएम की दूरी पर रखा गया है। दर्पण द्वारा उत्पन्न आवर्धन डैश होगा, यानी क्या होगा? माइनस वन बाई थ्री होगा। यदि चार ओम के एक प्रतिरोध को 12 वोल्ट की बैटरी से जोड़ा जाता है तो उसके द्वारा उपभोक्त शक्ति ज्ञात कीजिए, 36 वाट हो जाएगा। श्री लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय संस्कृत विश्वविद्यालय डैश में स्थित है, नई दिल्ली में। भारत का एकमात्र पुष्प सक्रिय ज्वालामुखी कहाँ स्थित है, जो अंडमान और निकोबार के द्वीप की राजधानी पोर्ट ब्लेयर से लगभग 135 किलोमीटर दक्षिण में स्थित है? बैरन द्वीप। संविधान के केंद्र और राज्यों के बीच शक्तियों के विभाजन को डैश अनुसूचियों में दर्शाया गया है, यानी जो है तीन अनुसूचियों में दर्शाया गया है। किसी पदार्थ की प्रतिरोधकता डैश पर निर्भर करती है, तापमान पर निर्भर करती है। आनुवंशिकता को प्रभावित करने वाले कारकों के संबंध में मेंडल ने कौन सी महत्वपूर्ण खोज की? यौन प्रजनन करने वाले जीवों में कारकों का युग्म उसके अभिलक्षणों को व्यक्त करता है। टूथपेस्ट प्रक्रिया में समानता डैश होता है, यानी क्षारीय होता है।
जीवाश्म ईंधन, कोयले और पेट्रोलियम किस प्रकार के संसाधन है? समापय और गैर नवीकरणीय। निम्नलिखित में से कौन सा त्यौहार प्रति वर्ष जनवरी के महीने में मनाया जाता है? जैसे कि ऑप्शन दिए हुए थे गुड़ी पड़वा, ओमन, पोंगल और उगादी। तो पोंगल जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण क्षितिज के निकट देखे जाने पर किसी तारे की आभासी स्थिति उसकी वास्तविक स्थिति से थोड़ी डैश होती है और यह आभासी स्थिति डैश जिसके परिणाम स्वरूप तारे टिमटिमाते हैं। यह जो है वास्तविक स्थिति से थोड़ी ऊंची होती है और यह आभासी स्थिति बदलती रहती है जिसके परिणाम स्वरूप तारे टिमटिमाते हैं। अल्पसंख्यक समुदायों से संबंधित छात्रों के लिए विदेश में अध्ययन हेतु शिक्षा ऋणों पर ब्याज सब्सिडी की योजना कौन सी है? पढ़ो प्रदेश। किस अणु में तीन कार्बन परमाणु होते हैं? जैसे कि ऑप्शन दिए हुए थे कार्बन डाइऑक्साइड, एथेनॉल, पायरुविक अम्ल और ग्लूकोज। तो पायरुविक अम्ल जो है इसका आंसर हो जाएगा। प्राकेंद्रिकी कोशिका यानी प्रोकैरियोटिक सेल की कुछ विशेषताओं का उल्लेख नीचे किया गया है। दिए गए विकल्पों में से गलत विकल्प का चयन कीजिए। तो यहाँ पे चार विकल्प दिए हुए थे। ए में है झिल्लीबद्ध कोशिकांगों की मौजूदगी, बी में है अत्यधिक छोटा आकार, सी में है एकल गुणसूत्र और डी में है इसका नाभिकीय क्षेत्र केंद्र काप कहलाता है। इस तरह से ऑप्शन ए जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। फ्यूज तार से संबंधित निम्न कथनों पर विचार कीजिए। तो यहाँ पे दो कथन दिए हुए थे। कथन एक में है यह उपकरण के साथ श्रेणी क्रम में संयोजित होता है और बी में है यह निम्न गलनांक वाले पदार्थ से बना होता है। उपरोक्त में से कौन से कथन सही है? ए और बी दोनों। संयोजन अभिक्रिया का उत्पाद क्या है? SO three plus H two O जब अभिक्रिया करेगा तो H two S O four जो है बन जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स सेट नंबर 35 group D Exam 5 सितंबर 2022 के सेकेंड शिफ्ट के क्वेश्चन को देखेंगे। यहाँ पर तेरह सौ आठ नंबर प्रश्न है, कौन सा एक मार्क अहित उत्पाद नहीं है? जैसे कि ऑप्शन दिए हुए थे शहद, स्वर्ण आभूषण, सब्जियां एवं मसाले। तो स्वर्ण आभूषण जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस जिसमें कई सुधार शामिल थे, किस रिपोर्ट या सुधार के आधार पर पारित हुआ था? मोंटेगू चेम्सफोर्ड सुधार हो जाएगा। 10 ओम और 20 ओम के दो प्रतिरोध ए और बी 6 वोल्ट की बैटरी के साथ श्रेणी क्रम में संयोजित है। यदि B1 और B2 क्रमशः ए और बी के सिरों पर विभवपात है और I1 और I2 उनसे होकर प्रवाहित होने वाली धाराएं हैं, तो B1 by B two और I1 by I two क्रमशः डैश है, यानी 1 बाई टू और 1 है। कौन सा रोजगार के तृतीय क्षेत्र का उदाहरण है? जैसा कि ऑप्शन दिए हुए थे सूती कपड़े का उत्पादन, कृषि, वानिकी और शिक्षण। तो शिक्षण इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। वन्य जीवों की संख्या और प्रजातियों में कमी के क्या कारण है? तो यहाँ पे पांच कारण दिए हुए थे। ए में है चमड़े और मांस की मांग, बी में है वनों की कटाई में परिणाम स्वरूप भोजन और स्थान की कमी, सी में है जंतुओं को संरक्षित क्षेत्रों में रखना, डी में है आवासों के संरक्षण के लिए कानून बनाना और उसका समर्थन करना, ई में है बाढ़ और भूकंप जैसी प्राकृतिक आपदाएं। तो ए, बी और ई जो है करेक्ट हो जाएगा। आयताकार अतिपरवलय की आकृति वाले मांग वक्र में मांग की लोच यानी ईडी का मान क्या होगा? वन हो जाएगा। रासायनिक अभिक्रिया में कौन सी रासायनिक जाति यानी केमिकल स्पेसीज ऑक्सीकृत हो रही है? तो यहाँ पे समीकरण दिए हुए थे C U O plus H two, जब अभिक्रिया करेगा तो C U plus H two O बन जाएगा, तो एच टू जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
भारत की संसद के उच्च सदन के संबंध में इनमें से कौन सा कथन सही है? तो यहाँ पे चार कथन दिए हुए थे। कथन ए में है यह कभी भी भंग नहीं होते हैं। बी में है यह हर छह वर्ष के बाद भंग हो जाता है। सी में है यह हर पाँच वर्ष के बाद भंग हो जाता है। और डी में है यह हर तीन वर्ष के बाद भंग हो जाता है। इस तरह से ऑप्शन ए जो है करेक्ट हो जाएगा। फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियम का उपयोग किसकी दिशा ज्ञात करने के लिए किया जाता है? प्रेरित धारा की। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 343 वन के अनुसार यहाँ पर फिलिंग द ब्लैंक्स दिए हुए थे। लिपि में लिखी हुई हिंदी भारत की राजभाषा होगी, देवनागरी। प्रत्येक श्वसन चक्र के दौरान जब वायु अंदर ली जाती है और बाहर निकाली जाती है तो फेफड़ों में हमेशा कुछ मात्रा में वायु होती ही है, ताकि ऑक्सीजन को अवशोषित और कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ने के लिए पर्याप्त समय मिल सके। वायु की इस मात्रा को क्या कहा जाता है? अवशिष्ट मात्रा यानी रिसाइडुअल वॉल्यूम। पीले बीजों वाले तद्रूप प्रजनन वाले एक लंबे मटर के पौधे का संकरण हरे बीजों वाले तद्रूप प्रजनन वाले बौने मटर के पौधे के साथ कराया जाता है। एफ वन पीढ़ी में सभी पौधे लंबे थे। इस प्रयोग से क्या निष्कर्ष निकाला जा सकता है? लंबापन बौनेपन प्रभावी या हावी था। यदि पी, एफ और सी एक अवतल दर्पण के क्रमशः ध्रुव, मुख्य फोकस और वक्रता केंद्र पर प्रतिनिधित्व करते हैं तो पी बराबर है टू पी एफ। एम्ब्लिका ऑफिसिनैलिस जिनका भारतीय स्थानीय नाम डैश है का उपयोग च्यवनप्राश के निर्माण में किया जाता है, आंवला है। यदि एक ही पदार्थ के चार तार एक माला के मानकों की तरह जुड़े हुए हैं तो इस माला का तुल्य प्रतिरोध क्या हो जाएगा? चार गुना हो जाएगा। हंस संप्रदाय एक प्रमुख संप्रदाय है जिसमें अनुयायी मुख्य रूप से भगवान डैश की पूजा करते हैं, यानी कृष्ण और राधा की पूजा करते हैं। निम्नलिखित में से गलत कथन का चयन कीजिए। तो यहाँ पे चार कथन दिए हुए थे। कथन एक में है, जब मेंडलीफ ने आवर्त सारणी पर अपना काम शुरू किया तब तक तिरसठ तत्व ज्ञात थे। दो में है, मेंडलीफ ने ऑक्सीजन और हाइड्रोजन वाले तत्वों द्वारा निर्मित यौगिकों पर ध्यान केंद्रित किया। तीन में है, मेंडलीफ ने तत्वों के परमाणु क्रमांकों के बीच संबंध की जांच की। और चार में है, मेंडलीफ ने तत्वों के भौतिक और रासायनिक गुणों के बीच संबंधों की जांच की। इस तरह से ऑप्शन थ्री जो है करेक्ट हो जाएगा। भारतीय संविधान का अनुच्छेद पंद्रह <clears throat> भारतीय संविधान का अनुच्छेद पंद्रह डैश से संबंधित है, यानी समानता का अधिकार से संबंधित है। रासायनिक समीकरण को संतुलित करने की विधि क्या कहलाती है? हीट एंड ट्रायल विधि। गर्भ निरोधक उपकरणों के उपयोग के संबंध में निम्नलिखित में से एक के अलावा शेष सभी कथन सत्य है। गलत विकल्प का चयन कीजिए। तो यहाँ पे चार विकल्प दिए हुए थे और ए में है इसका उपयोग गर्भ अवस्था को रोकने या उसमें देरी के लिए किया जाता है। बी में है इसका कोई अनुषंगी प्रभाव यानी साइड इफेक्ट नहीं होता है। सी में है इसका उपयोग प्राकृतिक प्रक्रिया जनन के विरुद्ध किया जाता है। और डी में है जनसंख्या के नियंत्रित वृद्धि को रोकने में इनकी महत्वपूर्ण भूमिका होती है। इस तरह से ऑप्शन बी जो है करेक्ट हो जाएगा। भोजन के संग्रहण के लिए जाइलम की कौन सी कोशिकाएं उत्तरदायी है? पैरेन्काइमा।
निम्नलिखित को सुमिलित कीजिए। वन जो है सी को सुमिलित करेगा, टू जो है ए को सुमिलित करेगा और थ्री जो है बी को सुमिलित करेगा। इसमें देखा जाए इसमें देखा जाए मानव शरीर का पीएच मान सात से सात पॉइंट आठ होता है। अम्ल वर्षा का पीएच मान पाँच पॉइंट छः से कम होता है। और तीन में है मुंह जब दांत की सड़न शुरू होती है जब इसका पीएच मान पाँच पॉइंट पाँच से कम होता है। इस तरह से जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। भूगोल यानी ज्योग्राफी शब्द किसके द्वारा गढ़ा गया है? एरेस्टोस्थेनेस द्वारा। मानव परिसंचरण तंत्र में सभी शिराएं रक्त को हृदय की ओर ले जाती है। फुफ्फुसीय शिरा और अन्य शिराओं में क्या अंतर है? फुफ्फुसीय शिरा ऑक्सीजन युक्त रक्त ले जाती है। किस प्रकार की सरकार आम लोगों के सबसे करीब होती है? स्थानीय सरकार। वर्जिन वनस्पति यानी वर्जिन वेजिटेशन क्या है? वह पादप समुदाय जो मानव सहायता के बिना प्राकृतिक रूप से विकसित हुआ है और लंबे समय से मनुष्यों द्वारा छोड़ा गया है। इस तरह से जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। साइक्लोपेंटेन में एकल बंधों की कुल संख्या कितनी होती है? पंद्रह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूरजमुखी का पौधा 6.2 से 6.7 के पीएच रेंज वाली मिट्टी में सबसे अच्छी तरह बढ़ता है। यदि किसी बगीचे की मिट्टी का पीएच मान पाँच है तो सूरजमुखी उगाने के लिए मिट्टी में कौन सा पदार्थ मिलाया जाना चाहिए? नींबू। एक कांच की पट्टी पर उसके अभिलंब के अनुदिशा आपतित एक प्रकाश किरण का आपतन कोण कितना होगा? जीरो डिग्री। किसी वस्तु को एक 15 cm फोकस दूरी वाले अवतल लेंस के मुख्य अक्ष पर 30 cm की दूरी पर रखा गया है। इसका प्रतिबिंब डैश दूरी पर बनेगा, यानी 10 cm की दूरी पर बनेगा। नीचे दिए गए जीव में से शीर्ष शिकारी का चयन कीजिए। जैसे कि यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए थे गरुड़, टिंडा, चूहा और अजगर। तो गरुड़ जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। हिंदू त्यौहार छठ पूजा के दौरान किस देवता की पूजा की जाती है? भगवान सूर्य की। एक तत्व आवर्त टू और समूह टू से संबंधित है। इस तत्व के परमाणुओं और संयोजकता इलेक्ट्रॉनों की संख्या ज्ञात कीजिए, टू हो जाएगा। बायोटेक्नोलॉजी विभाग यानी डीबीटी के राष्ट्रीय मस्तिष्क अनुसंधान केंद्र हरियाणा द्वारा विकसित निम्न में से कौन सी परियोजना मस्तिष्क विकारों के प्रबंधन के लिए एक अनूठी मस्तिष्क पहल है? स्वदेश हो जाएगा। एक विज्ञान की पुस्तक में ए और बी द्वारा नामांकित दो छड़ चुंबकों के चारों तरफ चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं को दर्शाया गया है। ए में छह रेखाएं इसके दक्षिणी ध्रुव में प्रवेश करती है और बी में इसके उत्तरी ध्रुव से तीन रेखाएं निकलती है। ए की समर्थ बी की समर्थ डैश होगी, यानी दोगुनी होगी। श्वेत श्याम यानी ब्लैक एंड व्हाइट फोटोग्राफी में किस लवण का उपयोग किया जाता है? ए जी बी आर यानी सोडियम ब्रोमाइड का। आठ ओम, बारह ओम और चौबीस ओम के तीन प्रतिरोध समानांतर क्रम में संयोजित है। इस संयोजन का प्रतिरोध डैश होगा, यानी चार ओम हो जाएगा। जलीय पादपों द्वारा उपापचयित अपशिष्ट डैश के माध्यम से उत्सर्जित होते हैं, विसरण के माध्यम से जो है उत्सर्जित होते हैं। किसी वस्तु को एक बीस सीएम फोकस दूरी वाले अवतल दर्पण के सामने तीस सीएम की दूरी पर रखा गया है। इसका प्रतिबिंब डैश दूरी पर बनेगा और डैश होगा, यानी इसका प्रतिबिंब साठ सीएम की दूरी पर बनेगा और यह वास्तविक होगा।
तो चलिए फ्रेंड्स, सेट नंबर 36 group D Exam 5 सितंबर 2022 के थर्ड शिफ्ट के क्वेश्चन को देखेंगे। यहाँ पर तेरह सौ सैंतालीस नंबर प्रश्न है, कौन सी प्रकाशीय घटना वास्तविक सूर्योदय से दो मिनट पहले सूर्य की दृश्यता को परिभाषित कर सकती है? वायुमंडलीय अपवर्तन। भारत किस देश के साथ अपनी चार हजार छियानवे पॉइंट सत्तर किलोमीटर यानी दो हजार पाँच सौ पैंतालीस पॉइंट संतावन माइल की सीमा साझा करता है? बांग्लादेश। निम्नलिखित के लिए सही लेबल की पहचान करें। तो यहाँ पे फिगर दिया हुआ है, ए जो है वर्तिका को दर्शाता है, बी जो है वर्तिका को दर्शाता है और सी जो है अंडाशय को दर्शाता है। इस तरह से जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक स्वस्थ व्यक्ति का एक वृक्क प्रतिदिन 180 लीटर निस्यंदन उत्पन्न करता है, लेकिन वह व्यक्ति केवल एक लीटर या 1.5 लीटर मूत्र ही बाहर निकालता है। पुनः अवशोषित निस्यंदन की मात्रा किन कारकों पर निर्भर करती है? अतिरिक्त जल की मात्रा और उत्सर्जित किए जाने वाले घुलित अपशिष्ट की मात्रा पर जो है निर्भर करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में 2002 में संशोधन किया गया था और एक खंड के को शामिल किया गया था, जिसमें कहा गया था कि जो माता पिता या संरक्षक है उन्हें 6 से 14 वर्ष के अपने बच्चों को जैसा भी मामला हो शिक्षा के अवसर प्रदान करने होंगे। अनुच्छेद इक्यावन हो जाएगा। भारत की भू सीमाएं कितने देशों के साथ जुड़ी हुई है? सात। यौगिक एक्स का उपयोग कांच और साबुन उद्योग में किया जाता है। इस यौगिक में क्रिस्टलन जल के 10 अणु मौजूद हैं। इसके विलयन का पीएच मान सात से अधिक है। यौगिक एक्स की पहचान कीजिए। धवन सोडा हो जाएगा। वनों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो चार कथन दिए हुए थे। कथन ए में है ये विभिन्न प्रकार के उत्पाद प्रदान करते हैं। बी में है ये वन जीव समूह यानी फ्लोरा एंड फौना की विशाल विविधता को बनाए रखते हैं। सी में है यह मृदा का संरक्षण नहीं करते हैं। और डी में है ये जल का संरक्षण करते हैं। इस तरह से ऑप्शन सी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। लोकसभा में परिवार न्यायालय यानी संशोधन विधेयक कब पारित किया गया? जुलाई 2022 में। दूसरी पंचवर्षीय योजना में किस क्षेत्र पर सर्वाधिक जोर दिया गया था? उद्योग क्षेत्र पर। किस स्वतंत्रता सेनानी की निर्णयात्मक लेखन यानी डिफाइनिटिव राइटिंग की पहली कृति हिंद स्वराज अभी भी दुनिया भर में विवेचनात्मक रुचि का विषय है? महात्मा गांधी। पादपों में उत्सर्जन की प्रक्रिया के संबंध में इनमें से कौन सा कथन गलत है? तो चार कथन दिए हुए थे। कथन ए में है अपशिष्ट उत्पाद कोशिकीय रिक्तियों में संचित हो सकते हैं। बी में है अपशिष्ट उत्पाद झड़ने वाली पत्तियों में संचित हो सकते हैं। सी में है अपशिष्ट उत्पाद पुराने जाइलम में राल यानी रेजिन और गोंद के रूप में संचित हो सकते हैं। और डी में है प्रकाश संश्लेषण के अपशिष्ट उत्पाद स्टार्च के रूप में संचित हो सकते हैं। इस तरह से ऑप्शन डी जो है करेक्ट हो जाएगा। भूपर्पटी में खनिजों के रूप में केवल डैश कार्बन होता है यानी 0.02% कार्बन होता है। क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन डोबेराइनर त्रिक बनते हैं। क्लोरीन और आयोडीन के परमाणु द्रव्यमानों का औसत डैश के सन्निकट होगा। ये जो है उनासी पॉइंट नौ के सन्निकट होगा। दो ओम, तीन ओम और छह ओम के तीन प्रतिरोध श्रेणी क्रम में संयोजित है। इस संयोजन का प्रतिरोध डैश होगा यानी ग्यारह ओम होगा।
ब्यूटेन और पेंटेन के समावयव यानी इसोमेर्स की कुल संख्या क्रमशः डैश है, यानी दो और तीन है। बाजार में कॉफी के मूल्य में परिवर्तन के प्रति चाय की मांग की प्रक्रिया का माप डैश का एक उदाहरण है, यानी परस्पर मांग लोच का एक जो है उदाहरण है। समान लंबाई और समान मोटाई वाले तीन तारों ए, बी और सी के प्रतिरोध क्रमशः 0.5 ओम, 0.2 ओम और 1.0 ओम है। उनकी प्रतिरोधकताएं डैश होंगी, यानी पाँच अनुपात दो अनुपात दस के अनुपात में होगी। एक प्रकाश किरण एक बारह सीएम मोक्ता त्रिज्या वाले उत्तल दर्पण यानी ध्रुव पी पर इसके मुख्य अक्ष के समानांतर आपतित होती है। परावर्तन के बाद यह दर्पण के मुख्य अक्ष पर स्थित बिंदु क्यू से आती हुई प्रतीत होती है। नई कार्तीय चिन्ह परिपाटी का पालन करते हुए पी क्यू बराबर डैश होगा, यानी छह सीएम होगा। जब भारत की तरह विधानमंडल के दो सदन होते हैं तो इसे डैश विधानमंडल कहा जाता है, यानी द्विसदनीय विधानमंडल कहा जाता है। खजुराहो के मंदिरों का निर्माण किस राजवंश के शासनकाल में हुआ था? चंदेल राजवंश के शासनकाल में। किस उपकरण में विद्युत मोटर प्रयुक्त नहीं होता है? जैसे कि ऑप्शन दिए हुए थे विद्युत पंखा, विद्युत मिक्सर, गैल्वेनोमीटर और कंप्यूटर। तो गैल्वेनोमीटर जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। किसी छड़ चुंबक के चुंबकीय क्षेत्र से संबंधित निम्न कथनों पर विचार कीजिए। तो यहाँ पे दो कथन दिए हुए थे। कथन एक में है इसमें परिमाण और दिशा दोनों होते हैं, और बी में है चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं बंद और वक्र होती है। उपरोक्त में से कौन से कथन सही है? ए और बी दोनों। ओजोन के एक अणु में कितने ऑक्सीजन परमाणु होते हैं? तीन। एक त्रिभुजाकार कांच के प्रिज्म के माध्यम से अपवर्तित होने वाली प्रकाश किरण के लिए इनमें से कौन से कथन हमेशा सही होंगे? तो यहाँ पे तीन ऑप्शन दिए हुए थे। ऑप्शन ए में है आपतन कोण आपतन बिंदु और आपतित किरण और अभिलंब के बीच का कोण होता है। बी में है आपतन कोण निर्गत कोण के बराबर होता है। सी में है विचलन कोण आपतित किरण और निर्गत किरण के बीच का कोण होता है। तो ए और सी दोनों जो है करेक्ट हो जाएगा। वर्ष 2014 में किस भाषा को शास्त्रीय भाषा घोषित किया गया था? ओडिया। किसी प्रतिरोध के सिरों पर विभवपात और संगत धाराओं के मान निम्न तालिका में दिए गए हैं। यदि प्रतिरोध ओम के नियम का पालन करता है तो एक्स और वाई के मान क्रमशः डैश है, यानी 1.2 और 0.3 है। फोकस दूरी की एसआई इकाई क्या है? मीटर। निम्न में से कौन सा बेकिंग सोडा का उपयोग नहीं है? तो यहाँ पे तीन ऑप्शन दिए हुए थे। वन में है पेयजल को कीटाणु मुक्त बनाना, टू में है सोडा एसिड अग्निशामकों में, और तीन है प्रत्ययमल एंटासिड में एक घटक के रूप में। इस तरह से केवल वन जो है करेक्ट हो जाएगा। एक प्रस्तावित विधायी कानून का मौसाद है विधेयक। राइजोपस नामक ब्रेड फफूंद यानी ब्रेड माउल्ड राइजोपस में किस प्रकार का अलैंगिक प्रजनन प्रदर्शित होता है? बीजाणु निर्माण। नवकलेवर उत्सव उड़ीसा के जगन्नाथ मंदिर में मनाया जाता है। इस त्यौहार में नीम की लकड़ियों से नई मूर्तियां बनाई जाती है और डैश के दौरान बदली जाती है। अधिक मास के दौरान जो है बदली जाती है। देश के मौद्रिक प्राधिकरण यानी भारतीय रिजर्व बैंक की कुल देयता को डैश कहा जाता है, बेस मनी कहा जाता है। यहाँ पर फिलिंग द ब्लैंक्स दिए हुए थे। नदी ब्रह्मपुत्र नदी प्रणाली का एक अंग है, लोहित। लेड टू नाइट्रेट और पोटेशियम आयोडाइड के विलयन को मिलाने पर अवक्षेपित यौगिक का नाम बताइए। लेड आयोडाइड हो जाएगा।
संक्षारण किस प्रकार की अभिक्रिया है? ऑक्सीकरण अभिक्रिया। समूह टू की धातु के त्रिक में कौन सा तत्व शामिल होते हैं? कैल्शियम, एस्ट्रोटियम और बेरियम। किस कोशिकीय घटक को कोशिका के प्रोटीन के कारखाने के रूप में जाना जाता है? राइबोसोम। फेफड़ों में मौजूद वे गुब्बारे जैसी संरचना यानी संरचनाएं क्या कहलाती है जहां गैसों का विनिमय होता है? कूपिका कहलाती है। तो चलिए फ्रेंड्स, सेट नंबर सैंतीस group D Exam 6 सितंबर 2022 के फर्स्ट शिफ्ट के क्वेश्चन को देखेंगे। यहाँ पर तेरह सौ छियासी नंबर प्रश्न है। ऋग्वेद के स्रोतों यानी ह्यूमन को डैश के रूप में भी जाना जाता है, सूक्त के रूप में भी जो है जाना जाता है। निम्नलिखित को सुमिलित कीजिए। वन जो है सी को सुमिलित करेगा, टू जो है ए को सुमिलित करेगा और थ्री जो है बी को सुमिलित करेगा। इसमें देखा जाए खोजे गए तत्वों की कुल संख्या 118 हो जाएगा, प्राकृतिक रूप से उपलब्ध तत्व चौरानवे हो जाएगा, प्रयोगशाला प्रक्रियाओं के माध्यम से खोजे गए तत्व 24 हो जाएगा। इस तरह से जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। यदि तीन ओम, बाईस ओम और छह ओम के प्रतिरोध समानांतर क्रम में संयोजित है तो उनके संबंध में कौन सा सही होगा? प्रत्येक प्रतिरोध में विभवांतर बराबर होगा। जब मैग्नीशियम को हवा की उपस्थिति में जलाया जाता है तो बनने वाला उत्पाद डैश होता है, यानी मैग्नीशियम ऑक्साइड होता है। 4.0 cm आकार वाली किसी वस्तु को एक 8 cm फोकस दूरी वाले उत्तल दर्पण के सामने 24 cm की दूरी पर रखा गया है। निर्मित प्रतिबिंब डैश होगा और इसकी ऊंचाई डैश होगी, यानी निर्मित प्रतिबिंब सीधा होगा और इसकी ऊंचाई जो है 1.0 cm होगी। निम्नलिखित को सुमिलित कीजिए। वन जो है सी को सुमिलित करेगा, टू जो है बी को सुमिलित करेगा और थ्री जो है ए को सुमिलित करेगा। इसमें देखा जाए सी डबल ओ एच जो है कार्बोक्सिलिक समूह का नाम है, R C O R ketone समूह का नाम है, C double O R ester समूह का नाम है। इस तरह से जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उन्नीस सौ अट्ठाईस में बाला भाई पटेल ने भू स्वराज यानी लागन वृद्धि के विरोध में गुजरात के डैश तालुका में किसान आंदोलन का नेतृत्व किया था, बारदोली। दो वस्तुओं के बीच अनंदिमान वक्रों के बारे में इनमें से कौन सा सत्य नहीं है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हुए थे। ए में है वे एक दूसरे को प्रतिच्छेद कर सकते हैं, बी में है उनका ढाल नीचे की ओर होता है, सी में है वे मूल बिंदु पर उत्तल होते हैं। उच्चतर आईसी का अर्थ उच्चतर संतुष्टि स्तर होता है। इस तरह से केवल ए जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। वन जो है बी को सुमिलित करेगा, टू जो है ए को सुमिलित करेगा और थ्री जो है सी को सुमिलित करेगा। इसमें देखा जाए नींबू जो है साइट्रिक अम्ल है, बिच्छू बूटी के चुभने वाले रोए यानी नीटल एस्टिंग मेथनोइक अम्ल है और टमाटर जो है ऑक्सेनिक अम्ल है। इस तरह से जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। भारतीय भाषा संस्थान यानी सी आई I L की स्थापना उन्नीस सौ उनहत्तर में डैश में की गई थी, मैसूर यानी मैसूरू में। एल लंबाई और आर प्रतिरोध वाले एक तार को इस प्रकार पुनर्निर्मित किया जाता है कि इसकी लंबाई में 50% की वृद्धि होती है और इसके आयत में कोई परिवर्तन नहीं होता है। नए तार का प्रतिरोध डैश होगा यानी नाइन बाई फोर आर हो जाएगा। एक प्रकाश किरण 10 cm मुक्त त्रिज्या वाले एक अवतल दर्पण पर इसके मुख्य अक्ष के समानांतर पर आपतित होती है। परावर्तन के बाद यह दर्पण के अक्ष पर दर्पण से डैश की दूरी पर स्थित एक बिंदु से गुजरेगी, यानी 5 cm की दूरी पर स्थित बिंदु से गुजरेगी। Z N O plus C जब अभिक्रिया करेगा तो Z N plus C O जो है बन जाएगा। दी गई अभिक्रिया में कौन सा कथन गलत है? तो चार कथन दिए हुए थे। ए में है जेड एन ओ ऑक्सीकारक के रूप में कार्य करता है, सी अपचायक के रूप में कार्य करता है, जेड एन ओ का जेड एन में ऑक्सीकारक होता है, सी का सी ओ में ऑक्सीकारक होता है। इस तरह से ऑप्शन सी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम क्या है? Calcium sulphate hemihydrate. राइजोपस के निम्न राइजोपस के निम्नांकित चित्र में कायिक अंग और प्रजनन अंग की पहचान कीजिए। तो यहाँ पे फिगर दिए हुए थे, ये जो है प्रजनन अंग है जबकि बी जो है कायिक अंग है। इस तरह से जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा जाइलम का एक घटक नहीं है? सहचर या साथी कोशिका यानी कंपेनियन सेल। राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग वित्त एवं विकास निगम यानी N B C F D C dash मंत्रालय के तत्वाधान में भारत सरकार का एक उपक्रम है। सामाजिक न्याय और अधिकारिता। विश्व टीबी दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? 24 मार्च को। पेनकुनी महोत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? केरल में। उन्नीस सौ छिहत्तर के बयालीसवें संशोधन अधिनियम के माध्यम से भारतीय संविधान में कितने मौलिक कर्तव्यों को शामिल किया गया? दस। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हुए थे। ऑप्शन ए में है एंथ्रासाइट निम्न श्रेणी का कठोर कोयला, बी में है धातु कर्मीय कोयला, वात्या भट्टी में लोहे को गलने के लिए इसका उपयोग किया जाता है, सी में है लिग्नाइट निम्न श्रेणी का भूरा कोयला और डी में है बिटुमिनस कोयला व्यावसायिक उपयोग के लिए सर्वाधिक लोकप्रिय कोयला। इस तरह से ऑप्शन ए जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। भारत में अस्थायी हवाओं के संदर्भ में लू को डैश के रूप में सर्वोत्तम ढंग से परिभाषित किया जा सकता है, शुष्क और गर्म हवाओं। माध्यम वन, टू और थ्री के अपवर्तनांक क्रमशः one point three one, one point three six और 1.44 है। यदि माध्यमों में प्रकाश की चाल क्रमशः we one, we to और वी थ्री है तो इसके बीच कौन सा संबंध सही है? V one greater than V two greater than V three है। कोई प्रकाश किरण किसी कांच के प्रिज्म से एक अपवर्तक पृष्ठ ए बी पर आपतित होती है और अन्य अपवर्तक पृष्ठ ए सी से बाहर निकलती है। निम्न कथनों पर विचार कीजिए। तो यहाँ पे दो कथन दिए हुए थे। कथन एक में पृष्ठ ए बी पर अपवर्तन कोण श्वेत प्रकाश के विभिन्न रंगों के लिए समान होता है। पृष्ठ ए सी के अपवर्तन कोण विभिन्न रंगों के लिए भिन्न होता है। उपरोक्त में से कौन से कथन सही है? केवल बी हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा निम्नलिखित में से कौन सी जल संभरण प्रबंधन यानी वाटर शेड मैनेजमेंट की एक हानि है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हुए थे। ऑप्शन ए में है इसके अनुरक्षण की लागत बहुत अधिक होती है, बी में सूखे और बाढ़ का खतरा कम होता है, सी में जल संभरण समुदाय की आय में वृद्धि होती है और डी में अनुप्रवाही बांधों और जलाशयों के जीवन काल को बढ़ाता है। इस तरह से ऑप्शन ए जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्नांकित चित्र पौधों में फ्लोएम ऊतक की एक काट को दर्शाता है। कौन सा नामांकन छिद्रित दीवारों वाले उस भाग को दर्शाता है जो परिवहन में सहायक है? तो यहाँ पे फिगर में ए, बी, सी और डी दर्शाया गया है और बी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। भारत में स्थानीय शोषण का जनक किसे माना जाता है? लॉर्ड रिपन को। दी गई अभिक्रिया को पूर्ण करें। Two A G B R S यानी सॉलिड सूर्य का प्रकाश के साथ अभिक्रिया करेगा तो two A G B R solid plus B R two gas जो है बन जाएगा। इस तरह से जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
उन्नीस सौ नवासी में किस समिति ने स्थानीय शासन को संवैधानिक मान्यता प्रदान करने का प्रस्ताव रखा था? पी के थुंगन समिति। एक विज्ञान की पुस्तक में समान औसत त्रिज्या और लंबाई की दो परिनलिकाओं पी और क्यू को दर्शाया गया है। पी के अंदर खींची गई क्षेत्र रेखाओं की संख्या क्यू के अंदर खींची गई क्षेत्र रेखाओं की संख्या की तीन गुनी है। यदि दोनों परिनलिकाओं में प्रवाही धारा समान है तो परिनलिका पी में फेरो यानी टर्म्स की संख्या परिनलिका क्यू में फेरो यानी टर्म्स की संख्या डैश गुनी है, यानी जो है तीन गुनी है। निम्नलिखित में से कौन सा पौधा कायिक प्रवर्धन द्वारा प्रजनन नहीं करता है? जैसे कि यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हुए थे, गन्ना, गुलाब, अंगूर और आम। तो आम जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। मनुष्य के श्वसन तंत्र में वायु की मात्रा कम होने पर किसकी उपस्थिति श्वसन तंत्र में वायु मार्ग को निपतित नहीं होने देते हैं? उपास्थि वलय। किसी परिनलिका के भीतर चुंबकीय क्षेत्र डैश होता है, यानी सभी जगह समान होता है। डोबेराइनर ने तीन तत्वों को डैश एक त्रिक में व्यवस्थित किया, यानी उनके परमाणु द्रव्यमान के बढ़ते क्रम में जो है व्यवस्थित किया। 10 ओम, 15 ओम और 30 ओम के तीन प्रतिरोध श्रेणी क्रम में संयोजित है। संयोजन का प्रतिरोध डैश होगा, यानी 55 ओम हो जाएगा। कर्नाटक में स्थित बेलारी, चित्रदुर्ग, चिकमगलूर, तुमकुर बेल्ट किस अयस्क की समृद्धि स्रोत है? लौह अयस्क का। सिगरेट पीना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक क्यों है? क्योंकि यह ऊपरी श्वसन पथ में मौजूद पक्ष्माभ को नुकसान पहुंचाता है। ब्रिटेन में औद्योगिक क्रांति, यहाँ पर फिलिंग द ब्लैंक्स दिए हुए थे। भारत में हस्तशिल्प उद्योगों को कड़ी टक्कर दी थी मशीनों द्वारा उत्पादित निम्न लागत और बेहतर गुणवत्ता वाले उत्पादन के कारण। जीवों का कौन सा समूह मृत और क्षयकारी जीवों के विघटन में शामिल होता है? अपघटक। तो चलिए फ्रेंड्स, सेट नंबर अड़तीस group d exam 6 सितंबर 2022 के सेकंड शिफ्ट के क्वेश्चन को देखेंगे। यहाँ पे 1425 नंबर प्रश्न है, अधीनस्थ न्यायालय की क्या भूमिका है? नागरिक और आपराधिक प्रकृति के मामलों पर विचार करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो एक समान प्रतिरोध 12 वोल्ट की बैटरी के साथ समानांतर क्रम में संयोजित है। परिपथ में क्षय हुई कुल शक्ति 6 वाट है। प्रत्येक प्रतिरोध में धारा डैश होगी, यानी 0.25 एम्पियर होगी। एक वस्तु को एक अवतल दर्पण के सामने उसके फोकस और वक्रता केंद्र सी के बीच स्थित किसी बिंदु पर रखा गया है। प्रतिबिंब डैश स्थित किसी बिंदु पर होगा और यह डैश बनेगा, यानी प्रतिबिंब सी के परे स्थित किसी बिंदु पर होगा और यह बड़ा होगा। दिए गए समीकरण में ए, बी, सी और डी के मान क्रम से क्या होंगे? तो यहाँ पे समीकरण दिया हुआ था और ए का मान जो है वन हो जाएगा, बी का सिक्स हो जाएगा, सी का थ्री हो जाएगा और डी का जो है टू हो जाएगा। इस तरह से जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या होता है जब सोडियम क्लोराइड के विलयन में सिल्वर नाइट्रेट का विलयन मिलाया जाता है? सिल्वर क्लोराइड का एक सफेद अवक्षेप बनता है।
भारत के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हुए थे। ऑप्शन ए में है भारत पूर्णतः दक्षिण गोलार्ध में स्थित है। बी में है भारत का मुख्य भूभाग आठ डिग्री चार और सैंतीस डिग्री छः उत्तरी अक्षांश अड़सठ डिग्री सात और संतानवे डिग्री पच्चीस पूर्वी देशांतर के बीच फैला हुआ। सी में है भारतीय मानक समय ग्रीनविच माध्यम समय से पाँच घंटे तीस मिनट आगे है। और डी में है भारत पूर्व में बंगाल की खाड़ी, पश्चिम में अरब सागर और दक्षिण में हिंद महासागर से घिरा हुआ है। इस तरह से जो है ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। आई धारा वाले एक सीधे धारावाही चालक से आर, टू आर और थ्री आर दूरी पर स्थित तीन बिंदुओं पी, क्यू और एस पर विचार कीजिए। क्रमशः बिंदुओं पी, क्यू और एस पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र बी पी, बी क्यू और बी एस के परिमाण के बारे में निम्न में से कौन सा संबंध सत्य है? B P greater than B Q greater than B S हो जाएगा। उन्नीस सौ छप्पन के औद्योगिक नीति संकल्प के अनुसार स्वामित्व के आधार पर भारतीय उद्योगों को डैश श्रेणियों में वर्गीकृत किया, यानी जो है तीन श्रेणियों में वर्गीकृत किया। जीवों में प्रोटीन निर्माण के लिए सूचना स्रोत क्या है? डीएनए। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हुए थे। ऑप्शन ए में है केक बनाने में सोडियम कार्बोनेट का उपयोग किया जाता है। बी में है सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट एंटासिड में एक घटक है। सी में है घरेलू उद्देश्यों के लिए सोडियम कार्बोनेट का उपयोग सफाई एजेंट के रूप में किया जा सकता है। और डी में बेकिंग पाउडर बनाने के लिए सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट का उपयोग किया जाता है। इस तरह से ऑप्शन ए जो है करेक्ट हो जाएगा। आधुनिक आवर्त सारणी में 118 तत्वों में से प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले तत्व कितने हैं? चौरानवे। किसी वस्तु को एक बारह सीएम फोकस दूरी वाले अवतल दर्पण के सामने 26 सीएम की दूरी पर उसके मुख्य अक्ष पर रखा गया है। इसके प्रतिबिंब डैश बनेगा, यानी 12 सीएम और 24 सीएम के बीच स्थित किसी बिंदु पर बनेगा। एक सींग वाले गेंडे की सर्वाधिक आबादी भारत के डैश राज्य में पाई जाती है, असम राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे आनुवंशिकी का जनक कहा जाता है? ग्रेगर जोहान मेंडल को। नेफ्रॉन का कौन सा भाग रक्त से आरंभिक निस्यंदन एकत्र करता है? Bowman capsule. सुरेंद्रनाथ बनर्जी और आनंद मोहन बोस ने वर्ष डैश इंडिया एसोसिएशन की स्थापना की थी अठारह सौ छिहत्तर में। आधुनिक आवर्त वर्गीकरण डैश द्वारा प्रस्तुत किया गया था, यानी हेनरी मोस्ले द्वारा। अवक्षेपण अभिक्रिया वह है जिसमें अवक्षेप बनता है। निम्न कथनों पर विचार कीजिए। तो यहाँ पे दो कथन दिए हुए थे। कथन ए में है, कथन ए में है क्षितिज के निकट सूर्य से आने वाले प्रकाश हमारी आंख तक पहुंचने से पहले वायु की मोटी परतों से गुजरता और पृथ्वी के वायुमंडल में अवक्षेपकृत अधिक लंबी दूरी तय करता है। और बी में है क्षितिज के निकट अधिकांश नीले प्रकाश और छोटी तरंग दैर्ध्य वाले प्रकाश कोणों द्वारा इधर उधर प्रकीर्णित हो जाते हैं और हमारी आंख तक पहुंचने वाला प्रकाश अवक्षेपकृत अधिक तरंग दैर्ध्य का होता है।
उपरोक्त में से कौन सा कथन हमें सूर्योदय और सूर्यास्त के समय सूर्य के लाल रंग को समझने में मदद करता है? ए और बी दोनों हो जाएगा। एक विज्ञान की पुस्तक में ए और बी द्वारा नामांकित दो छड़ चुंबकों के चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं को दर्शाया गया है। ए से पांच रेखाएं इसके उत्तरी ध्रुव से निकलती है और बी में दस रेखाएं इसकी दक्षिणी ध्रुव में प्रवेश करती है। ए की समर्थ बी की समर्थ डैश होगी, यानी ए की समर्थ बी की समर्थ की आधी होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? तो यहाँ पे चार कथन दिए हुए थे। कथन ए में है क्लोरोफॉर्म के तीन कार्बन परमाणु होते हैं, बी में है मीथेन में चार कार्बन परमाणु होते हैं, सी में है एथेनॉल में तीन कार्बन परमाणु होते हैं और डी में है एसिटिक अम्ल में दो कार्बन परमाणु होते हैं। इस तरह से ऑप्शन डी जो है करेक्ट हो जाएगा। कौन सा त्यौहार मुख्य रूप से मणिपुर राज्य में मनाया जाता है? लाई हराओबा। एक सींग वाला गेंडा यहाँ पर फिलिंग द ब्लैंक्स दिए हुए थे कि दलदली और धंसाऊ भूमि में पाया जाता है, असम और पश्चिम बंगाल। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 18 किस अधिकार से संबंधित है? उपाधियों का उन्मूलन से। प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के दौरान किसका उत्पादन अवशिष्ट उत्पाद के रूप में होता है? ऑक्सीजन। मानव में आहार नाल का कौन सा भाग अवशिष्ट पदार्थ का उत्सर्जन करता है? माल द्वार यानी अनुष। यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वित्तीय संस्थान का मुख्य उद्देश्य भारत की ग्रामीण अवसंरचना के लिए संपोषीय सिंचाई प्रक्रिया यानी सस्टेनेबल इरिगेशन प्रैक्टिसेस प्रदान करने हेतु नीति उपलब्ध कराना? नाबार्ड हो जाएगा। प्रतिरोधकता की एसआई इकाई क्या है? ओम मीटर है। दीर्घकालीन उत्पाद फलन क्या है? इस उत्पादन फलन में उत्पादन के सभी कारक परिवर्तनशील होते हैं। श्वेत प्रकाश का एक पुंज कांच के प्रिज्म से होकर गुजरता है और एक स्पेक्ट्रम प्राप्त होता है। निम्नलिखित में से कौन सा रंग घटक सबसे अधिक मुड़ता है? जैसे कि चार ऑप्शन दिए हुए थे, हरा, लाल, इंडिगो और नीला। तो इंडिगो जो है करेक्ट हो जाएगा। हिजरी वर्ष यानी इस्लामी वर्ष हमेशा सौर्य वर्ष से लगभग डैश दिन छोटा होता है, यानी लगभग ग्यारह दिन छोटा होता है। पौधों द्वारा उत्सर्जित होने वाले अपशिष्ट उत्पाद गोंद और लाल पौधे के किस भाग में संग्रहित होते हैं? पुराने जाइलम में। निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हुए थे। ऑप्शन ए में है ग्राम पंचायत की अध्यक्षता ग्राम प्रधान या सरपंच या मुखिया द्वारा की जाती है। बी में पंचायत समिति पंचायती राज व्यवस्था की आधारभूत संस्था है। सी में जिला परिषद पंचायती राज व्यवस्था का शीर्ष निकाय है। डी में ग्राम पंचायत के सदस्य गुप्त मतदान द्वारा चुने जाते हैं। इस तरह से ऑप्शन बी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कौन सी भारत में पहली माइक्रो फाइनेंस पहल थी? सेवा बैंक। वर्तमान में हमें अपने संसाधनों का विवेकपूर्ण उपयोग करने और इन संसाधनों की संधारणीयता की दिशा में कार्य करने की आवश्यकता है। उस विकल्प का चयन कीजिए जो इसका कारण नहीं है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हुए थे। ए में है संसाधन असीमित है, बी में है जनसंख्या में वृद्धि की वजह से इनकी मांग बढ़ी है, सी में है इसकी पूर्ण पूर्ति में लाखों वर्ष लग जाते हैं और डी में है हमें अपनी आने वाली पीढ़ियों के लिए इन्हें संरक्षित करना चाहिए। इस तरह से ऑप्शन ए जो है करेक्ट हो जाएगा।
नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए और सही उत्तर का चयन कीजिए। तो यहाँ पे दो कथन दिए हुए थे। कथन एक में है, अपच के दौरान आमाशय में बहुत अधिक अम्ल पैदा होता है और इससे दर्द और जलन उत्पन्न होती है। और कथन दो में है, इस दर्द से छुटकारा पाने के लिए लोग मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड जैसे एंटासिड नामक क्षारकों का उपयोग करते हैं। इस तरह से दोनों कथन जो है सत्य हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कागज के अपशिष्ट को कैसे कम किया जा सकता है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हुए थे। ऑप्शन वन में है उसे नष्ट करके यानी बाई डिस्कार्डिंग, दो में है पूर्ण चक्रण द्वारा यानी बाई रिसाइकलिंग द्वारा, तीन में है पुनः उपयोग करके यानी बाई रिड्यूसिंग द्वारा, और चार में है उसे जलाकर यानी बाई बर्निंग द्वारा। इस तरह से केवल टू और थ्री जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, सेट नंबर उनचालीस Group D Exam 6 सितंबर 2022 के थर्ड शिफ्ट के क्वेश्चन को देखेंगे। यहाँ पे चौदह सौ बासठ नंबर प्रश्न है, सार्वजनिक वस्तुओं के सही निरूपण के लिए किस पद का उपयोग किया जाता है? अवर्जनीय यानी नॉन एक्सक्लूडेबल। निम्नलिखित को सुमिलित कीजिए। वन जो है सी को सुमिलित करेगा, टू जो है ए को सुमिलित करेगा और थ्री जो है बी को सुमिलित करेगा। इसमें देखा जाए कॉस्टिक सोडा जो है एन ए ओ एच का रासायनिक सूत्र है, बेकिंग सोडा जो है N A H C O three का जो है रासायनिक सूत्र है, धवन सोडा जो है N A two C O three का जो है रासायनिक सूत्र है। इस तरह से जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में विमानन उद्योग का आरंभ, यहाँ पर फिलिंग द ब्लैंक्स दिए हुए थे, में टाटा एयरलाइंस की शुरुआत के साथ हुआ था उन्नीस सौ बत्तीस में। किसने अमेरिका के सैन जुआन कैपिस्ट्रानो में आयोजित साउंड रनिंग ट्रैक मीट से पुरुषों की 5000 मीटर दौड़ में 13 घंटा 25 मिनट पैंसठ सेकंड में दौड़ पूरी करने के साथ ही 30 वर्ष पुराना राष्ट्रीय रिकॉर्ड तोड़ दिया? अविनाश सावले ने। भारत के राजस्थान राज्य में भारत की पहली पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत किस वर्ष हुई थी? उन्नीस सौ उनसठ में। भारतीय संविधान में हुए यहाँ पर फिलिंग द ब्लैंक्स दिए हुए थे संशोधन ने ग्राम सभा को पंचायती राज प्रणाली की नवी के रूप में परिकल्पित किया। तिहत्तरवें संशोधन ने। किसकी उपस्थिति जटिल पादपों का एक विशिष्ट गुण है जिसने स्थलीय वातावरण में उसके अस्तित्व को संभव बनाया? संवहनी ऊतक हो जाएगा। ओम के नियम के अनुसार डैश होता है यानी नियत ताप पर भी इन्फिनाइट आई होता है। यहाँ पर फिलिंग द ब्लैंक्स दिए हुए थे, फिर पूछे गए थे मैं वाणिज्य, प्रशासन, परिवहन तथा वित्तीय और रियल एस्टेट गतिविधियों से लेकर व्यापार और व्यक्तिगत सेवाओं, शिक्षा, स्वास्थ्य और सामाजिक कार्य की गतिविधियों की एक विस्तृत श्रृंखला शामिल है। तृतीयक क्षेत्र हो जाएगा। कौन सा कैल्शियम सल्फेट हाइड्रेट से बना एक मृदु निर्जलित प्राकृतिक रूप से पाया जाने वाला खनिज है जिसका उपयोग व्यापक रूप से दीवारों और छतों को कवर करने के लिए प्रयुक्त बॉल बोर्ड के निर्माण के लिए किया जाता है? जिप्सम हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तत्व एक्स में कुल 16 प्रोटॉन और 16 न्यूट्रॉन है, यह डैश से संबंधित है यानी तीसरे आवर्त और सोलहवें समूह से जो है संबंधित है। हिंदू धर्म के अनुसार किस देवी देवता को जगत का पालन और संरक्षक माना जाता है? भगवान विष्णु को।
श्वेत प्रकाश वाले परिवेशन में दूध सफेद दिखाई देता है क्योंकि दूध में मौजूद कण उस पर पड़ने वाले श्वेत प्रकाश में मौजूद विभिन्न रंगों की तरंगदैर्ध्य की तुलना में डैश होते हैं और श्वेत प्रकाश के सभी रंग डैश मात्रा में प्रकीर्णित होते हैं, बड़े और लगभग समान मात्रा में जो है प्रकीर्णित होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्यूज किस सिद्धांत पर कार्य करता है? विद्युत प्रवाह द्वारा उत्पादित गर्मी। कौन सा एंजाइम स्टार्च को सरल शर्करा में विखंडित करता है? एमाइलेज। किसी वस्तु को एक 15 सेमी फोकस दूरी वाले उत्तल लेंस के मुख्य अक्ष पर 40 सेमी की दूरी पर रखा गया है। लेंस द्वारा उत्पन्न आवर्धन डैश होगा और प्रतिबिंब डैश होगा, यानी लेंस द्वारा उत्पन्न आवर्धन एक से कम होगा और प्रतिबिंब जो है उल्टा होगा। सौर पैनल में डैश ऊर्जा डैश ऊर्जा में रूपांतरित हो जाती है। सौर ऊर्जा और विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित हो जाती है। किसी वस्तु को एक अवतल दर्पण के सामने 12 सेमी की दूरी पर रखा गया है। इसका प्रतिबिंब उसी ओर 18 सेमी की दूरी पर बनता है। दर्पण की फोकस दूरी डैश होगी, यानी minus seven point two C M होगी। चुंबकीय क्षेत्र से संबंधित निम्न कथनों पर विचार कीजिए। तो यहाँ पे दो कथन दिए हुए थे। कथन एक में है, चुंबकीय क्षेत्र की अपेक्षित सामर्थ्य को रेखाओं की निकटता की कोटि यानी डिग्री ऑफ क्लोजनेस द्वारा दर्शाया जाता है। बी में है, चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं में केवल परिमाण होते हैं और कोई दिशा नहीं होती है। उपरोक्त में से कौन से कथन सही है? केवल ए। राज्य छह वर्ष से चौदह वर्ष तक की आयु वाले सभी बालकों के लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा देने का ऐसी रीति में जो राज्य विधि द्वारा अवधारित करे उपबंध करेगा को यहाँ पर फिलिंग द ब्लैंक्स दिए हुए थे के तहत भारतीय संविधान में जोड़ा गया है। अनुच्छेद इक्कीस से हो जाएगा। Three F E plus four H two O जब यह अभिक्रिया करेगा तो F E three O four plus four H two उत्पादों में परमाणु की कुल संख्या ज्ञात कीजिए। पंद्रह। प्राकृतिक गैस यानी सी एच फोर के जलने के दौरान कौन सी गैस निकलती है? सी ओ टू। कौन सी भाषा शास्त्रीय भाषा की श्रेणी में आती है? जैसे कि ऑप्शन दिए हुए थे हिंदी, प्राकृत, संस्कृत और पाली। तो संस्कृत जो है करेक्ट हो जाएगा। भारत सरकार की कौन सी योजना यूपीएससी, एसएससी, राज्य लोक सेवा आयोग, पीएससी आदि द्वारा आयोजित प्रारंभिक परीक्षा प्रीलिम्स पास करने वाले अल्पसंख्यक समुदायों के छात्रों को सहयोग प्रदान करती है? नई उड़ान। निम्नलिखित में से कौन सी उपधातु नहीं है? जैसे कि ऑप्शन दिए हुए थे सिलिकॉन, एंटीमनी, आर्सेनिक, सेलेनियम। तो सेलेनियम इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी एक संयोजन अभिक्रिया है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हुए थे। ऑप्शन एक में है Z N C O three S, जब ये दो पार्ट में टूटेगा तो Z N O S solid plus C O two gas जो है बन जाएगा। दो में है एम जी एस यानी solid plus two H C L A Q यानी जलीय जब अभिक्रिया करेगा तो M G C L two A Q जलीय प्लस एच टू जी यानी गैस बन जाएगा। थ्री में है two K B R A Q यानी जलीय plus B A L two A Q जलीय जब अभिक्रिया करेगा तो टू के आई ए क्यू जलीय plus B A B R two S यानी सॉलिड बन जाएगा। और फोर में है एच टू जी यानी gas plus C L two gas जब ये अभिक्रिया करेगा तो टू एच सी एल गैस जो है बन जाएगा। इस तरह से ऑप्शन फोर जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
कार्बन परमाणु के सहसंयोजकता कोश में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की कुल संख्या कितनी होती है? चार। किसी वस्तु को एक पंद्रह सेमी की दूरी वाले अवतल दर्पण के सामने तीस सेमी की दूरी पर उसके मुख्य अक्ष पर रखा गया है, इसका प्रतिबिंब डैश बनेगा, यानी तीस सेमी पर बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा ऊर्जा गैर पारंपरिक स्रोत है? सौर ऊर्जा। मुख्य गुहिका यानी बुकल कैविटी मानव डैश तंत्र का एक हिस्सा है, पाचन का। कौन गणतंत्र दिवस के अवसर पर राजपथ पर भाषण देते हैं? भारत के राष्ट्रपति। किसे एक औषधीय पौधा माना जाता है? नीम के पौधे को। वायुमंडलीय दाब और वाष्प उत्सर्जन की दर एक दूसरे के डैश होती है, यानी बेउत्क्रमानुपाती होती है। वे पदार्थ जिन्हें जैविक प्रक्रिया द्वारा तोड़ा यानी विघटित किया जा सकता है वे कहलाते हैं जैव निम्नीकरणीय पदार्थ। किसी धारावाही चालक द्वारा उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र डैश होते हैं, यानी संकेंद्रित वृत्त होते हैं। नेहा हाइपर एसिडिटी से पीड़ित है, इसे राहत के लिए कौन सा यौगिक दिया जा सकता है? एम जी ओ एच के पावर होल टू। किसने 1920 में अहमदाबाद टेक्सटाइल लेबर एसोसिएशन यानी मजदूर महाजन संघ की स्थापना की थी, जो कि भारत का सबसे पुराना कपड़ा श्रमिकों का संघ है? अनसुईया साराभाई हो जाएगा। गोदावरी नदी के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो यहाँ पे चार कथन दिए हुए थे। कथन ए में है घट प्रभा इसकी कई सहायक नदियों में से एक है। बी में है यह पश्चिम घाट की ढलान से निकलती है। सी में है इसका जल निवासी बेसिन आंध्र प्रदेश और कुछ अन्य राज्यों को कवर करता है। और डी में है यह बंगाल की खाड़ी में गिरती है। इस तरह से ऑप्शन ए जो है करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस कारण से मनुष्यों में एच आई वी संक्रमण नहीं होता है? जैसे कि चार ऑप्शन दिए हुए थे। ऑप्शन ए में है एच आई वी पॉजिटिव माँ से पैदा हुए बच्चे में, बी में है बार बार रक्त आधान से, सी में है एच आई वी रोगी के साथ शौचालय साझा करने से, और डी में है दवाओं का अंतःशिरा इंजेक्शन लेते समय सिरिंज का साझा करने से। इस तरह से ऑप्शन सी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, बाकी के सारे क्वेश्चन जो है अगले वीडियो में कंप्लीट करेंगे। आज यहीं तक, और पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.